नमस्कार, आप देख रहे हैं aaj tak, आपके साथ मैं हूँ Anjana Om Kashyap, मेरे साथ मेरी सहयोगी Chitra Tripathi है और बहुत खास मेहमान आज aaj tak पर जुड़ रहे हैं क्योंकि मेरे देश की संसद में नई रौनक है। मेरे देश की जनता ने अपने जनप्रतिनिधियों को चुनकर इस देश की संसद में भेजा है ताकि वो उनकी आवाज बन पाए। तो तालियों के साथ आप सभी का बहुत बहुत अभिनंदन, क्योंकि aaj tak के शो में लगभग 100 सांसद आ, हमारे साथ जुड़ेंगे, वो सब अपने अपने बारे में बताएँगे और ये मौका रहेगा चित्रा उनके लिए, जनता के लिए कि नो your सांसद जी, समझिए अपने सांसद को, उनको पहचानिए।
बिल्कुल। और इस बार की जिस तरह की परिस्थिति बनी हुई है संसद भवन के भीतर, यकीनन विपक्ष भी उतनी ही मजबूती से सवाल उठाएगा और उम्मीद यही कि वाद विवाद के बीच एक सार्थक संवाद होगा। पक्ष और विपक्ष के हर तरफ के इस वक्त सांसद हमारे साथ मौजूद हैं, तो बिना देर किए मैं चाहूँगी तालियों के साथ खुद का स्वागत कर लीजिए। <laughs> तमाम जनता देख रही है आपको और सभी आपके बारे में जानना चाहते हैं, वो समझना चाहते हैं कि अगले पांच सालों का क्या रोड मैप आपका रहने वाला है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी बेहद उत्साहित है, हैट्रिक लगा ली है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, तो वहीं विपक्ष भी पूरा उत्साहित है ये कहते हुए कि ये सरकार ज्यादा दिनों तक चल नहीं पाएगी। ऐसे में इनका क्या है रोड मैप, अपने इलाके को लेकर, अपने क्षेत्र को लेकर कौन-कौन से वायदे करके ये संसद भवन तक पहुँचे हैं। और आपको ये भी बताते चले कि पिछले बार के मुकाबले इस बार की परिस्थिति ऐसी हुई है कि ज्यादा सांसद पढ़े लिखे इस बार लोकसभा में पहुँचने वाले हैं। तो उम्मीद यही कि एक सार्थक संवाद होगा जिसके जरिए देश की जनता का भला होगा और हमारा लोकतंत्र और ज्यादा मजबूत होगा।
तो लोकतंत्र की मजबूती के नाम आज का शो है। ये शो ऐसा है जिसमें हम आपको बताएँगे कि आपके सांसद क्या सोच रहे हैं आपके इलाके को लेकर, क्या है उनका पांच साल का रोड मैप। हमेशा जनता ये कहती है कि एक बार नेताजी आते हैं, वोट मिल जाए, उसके बाद भूल जाते हैं। लेकिन हम आज नेताओं से पूछेंगे, सांसदों से पूछेंगे कि बताइए अगले पांच साल में आप अपनी जनता के लिए क्या करने वाले हैं। तो शुरुआत इसी हिस्से से करते हैं और जो यहाँ पर जनप्रतिनिधि बैठे हुए हैं आपके साथ मैं शुरुआत करना चाहती हूँ। आपके लिए बहुत अच्छा मौका है, मैं माइक दे रही हूँ आपको, लेकिन आप जायंट किलर इस बार एमपी में कहला रहे हैं, तो आपके साथ शुरू करते हैं। आपने छिंदवाड़ा की सीट छीनी है BJP के लिए, लेकिन जनता को क्या दीजिएगा ये भी बताइएगा, नाम, आपकी सीट और साथ ही मैं दे रही हूँ
खड़े हो गए। मैं बंटी विवेक साहू, छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश से सांसद निर्वाचित हुआ हूँ। पचहत्तर वर्षों में आज़ादी के पचहत्तर वर्ष हो गए और पहली बार यहाँ से भारतीय जनता पार्टी की विजयश्री हासिल हुई है और छिंदवाड़े के लोगों की बहुत सारी अपेक्षाएँ हैं। लंबे समय से कहीं ना कहीं छिंदवाड़ा चला गया है और छिंदवाड़े में मुझे लगता है देश के अन्य कोनों की अपेक्षा छिंदवाड़े में एक सांसद की अलग भूमिका थी, अलग तरीके से वो अपने आप को प्रदर्शित करते थे। छः छः महीने बाद आना, लोगों की लंबी लाइनें लगवाना, तो एक मेरी सबसे पहली प्राथमिकता यह रहेगी कि सांसद का दायित्व मुझे मिला है तो हर किसी के लिए आसानी से उपलब्ध रहूँ और छिंदवाड़े का बड़े मुद्दे जो हैं, रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य, इसको लेकर के हम लोग काम करेंगे।
एक सवाल है मेरा, आप विधानसभा चुनाव हार गए थे कमलनाथ जी से, लोकसभा चुनाव आप जीत जाते हैं, उनके बेटे को हरा देते हैं और आपको बताते चले जो बहुत पैसे वाले उम्मीदवार थे उनमें से एक नकुलनाथ थे, तो ऐसा आपने कौन सा जादू कर दिया कि छिंदवाड़ा की जनता ने आपको विधानसभा में तो नकारा लेकिन लोकसभा में सिर माथे पर बिठा लिया?
जी। जादू नरेंद्र मोदी जी का, हमारे प्रधानमंत्री जी का। छिंदवाड़ा गढ़ रहा है मोदी जी की जन कल्याणकारी और गरीब कल्याण की योजनाओं का गढ़। मैं आपको बताना चाहता हूं पूरे मध्य प्रदेश में कोई एक जिला ऐसा हो जहां सबसे ज्यादा योजनाओं का लाभ मिलता है तो हमारा छिंदवाड़ा है। जादू चला है मोदी जी का।
शिव मंदिर भी बनवाया है इन्होंने बहुत बड़ा
जी जी।
मैं भी वही एक, एक लाइन में बस यही पूछना चाह रही थी, छीना कैसे आपने, किया क्या था?
छिंदवाड़ा में, हनुमान जी के मंदिर के पैरेलल।
मतलब कुछ तो ठीक है, मोदी जी के नाम का जादू तो है, अपनी जगह पर है, लेकिन आपने वहां पर क्या किया था? हमने सुना बड़े कांग्रेसियों को धीरे धीरे करके सबको इधर ला रहे थे, ये भी एक रणनीति थी, वो भी बताइए जरा।
जिस तरीके से मैंने कहा कि वो अपने आप को राजा और बाकी को सबको प्रजा नहीं कर्मचारी समझते थे, तो ना नकुलनाथ जी का नेतृत्व कांग्रेस के लोगों ने स्वीकारा, ना जनता ने स्वीकारी। मोदी जी के नेतृत्व को उन्होंने स्वीकारा और छिंदवाड़े से भारतीय जनता पार्टी विजयश्री हासिल हुई। Thank you.
बहुत धन्यवाद आपका। तो आपने जो जो आज वादा किया है, आपने रोजगार की बात की है, आपने कहा है स्वास्थ्य पर आप काम करेंगे, पांच साल शिक्षा पर काम करेंगे, पांच साल बाद इनका हिसाब लेंगे। ये वाली जो इनकी बात है रिकॉर्ड करके जनता रख ले। अब उधर से एक सांसद से आप बात कीजिए।
मैं इधर आ जाती हूँ, दिल्ली से शुरुआत कर लेती हूँ। आपको लोकसभा में पहली बार यहाँ पर उतारा गया, मैं चाहूंगी वो माइक भी लेकर आए। लोकसभा में उतारा गया और आपके आपने कमाल कर दिया है इस बार, सवा लाख से ज्यादा मतों से आप जीत कर आ रहे हैं। ये बताइए वायदा क्या किया था, किसके आधार पर आपको जनता ने चुना, और मैं चाहूंगी कि खुद अपनी जुबानी आप बताइए अपने संसदीय क्षेत्र की कहानी।
सबसे पहले दिल्ली में अरविंद केजरीवाल के कुशासन से मुक्ति दिलवाना, जिससे कि दिल्ली के लोग जो आज बूंद बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं उनको पीने का पानी मिल सके। आज दिल्ली दुनिया की सबसे ज्यादा प्रदूषित राजधानी अरविंद केजरीवाल की सरकार ने बना दी। तो दिल्ली आज जो सलम बन गई है, दिल्ली को ठीक करने की आवश्यकता है। दिल्ली की जो मास्टर प्लान की सड़कें हैं वे बनाई जाएं जिससे कि ट्रैफिक व्यवस्था ठीक हो। दिल्ली में जिन क्षेत्रों में मेट्रो नहीं पहुंची है वहां मेट्रो पहुंचाई जाए। दिल्ली की अनेक ऐसी अनऑथराइज कॉलोनीज हैं जो किन्हीं कारणों से रेगुलराइज नहीं हुई, उनको रेगुलराइज करवाया जाए। प्रधानमंत्री की आयुष्मान भारत योजना अरविंद केजरीवाल की सरकार ने दिल्ली में लागू नहीं होने दी, उसको लागू करवाना है। प्रधानमंत्री आवास योजना जो पूरे देश भर में लागू हो गई, अरविंद केजरीवाल की सरकार ने दिल्ली में लागू नहीं होने दिया, उसको लागू करवाना।
हाँ, मतलब दिल्ली में जो जो काम नहीं हुआ है अरविंद केजरीवाल उसके लिए जिम्मेदार हैं। मैं चाहूंगी सांसद महोदय अपने बारे में भी आप थोड़ा हमारे दर्शकों, मैं बताऊंगी तो लोग जानेंगे ही, लेकिन मैं चाहूंगी कि आप अपना भी परिचय दें, क्योंकि छह जगहों पर नए उम्मीदवार उतारे गए, उनमें सबसे बड़ा चेहरा आप ही रहे।
नहीं जी, मैं 1970 से राजनीति में हूं। उन्नीस में मैं पहली बार दिल्ली विधानसभा की का पहली विधानसभा का मेंबर बना। चार बार से मैं दिल्ली विधानसभा का मेंबर हूं। मैं 2020 से लेकर आज तक दिल्ली विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष हूं with the rank of cabinet minister. और मैंने पिछले चार सालों में अरविंद केजरीवाल की सरकार को बुरी तरह से घेर कर रखा, जो अनेक भ्रष्टाचार के आरोप हमारे द्वारा लगाए गए, कहीं ना कहीं वो सही साबित हुए।
सांसद जी, आप मोदी जी का नाम एक बार नहीं ले रहे हैं और अरविंद केजरीवाल का नाम बार बार ले रहे हैं, मोदी जी का नाम ही नहीं ले रहे हैं।
जी नहीं, मोदी जी की जो जन कल्याणकारी योजना नहीं, मोदी जी की जो जन कल्याणकारी योजनाएं थी, मैं आ रहा हूं ना आपके पास।
अरविंद केजरीवाल का नाम आपने तीन चार बार ले लिया, वो तो आए प्रचार किए चले गए जेल। हाँ।
मोदी जी ने दिल्ली में अनेकों ऐतिहासिक विकास के कार्य किए, दिल्ली को दुनिया का सबसे बड़ा इको पार्क दिया। आज दिल्ली के लोग 40 मिनट में मेरठ, दो घंटे में देहरादून, जयपुर, चंडीगढ़, 10 घंटे में मुंबई पहुंच रहे हैं। दिल्ली में दो वर्ल्ड क्लास कन्वेंशन सेंटर दिए। दिल्ली में मोदी जी की सरकार ने तीसरा रिंग रोड दिया। दिल्ली में मोदी की सरकार ने एक नई पार्लियामेंट दी। दिल्ली में मोदी जी की सरकार ने एक वर्ल्ड क्लास पुलिस हेडक्वार्टर दिया। दिल्ली में नहीं, सात की सात सीटें जीती हैं।
इतना करने के बाद भी चेहरे क्यों बदलने पड़ गए, ये बताइए।
आजादी से लेकर आज तक ये हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार हुआ है कि 2014 में भी भाजपा के साथ के साथ मेंबर आदरणीय मोदी जी की लीडरशिप में चुनाव जीते, 2019 में भी साथ के साथ जीते और 2024 में भी आदरणीय मोदी जी की लीडरशिप में साथ के साथ उम्मीदवार जीते हैं।
पर छह चेहरे बदल के।
हमने एक इतिहास रचा है।
नहीं, ये परफॉर्मेंस वाकई बहुत अच्छी है और बहुत बहुत धन्यवाद।
दिल्ली के लोगों के मतदाताओं के प्रति मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहता हूं।
ठीक है, ठीक है, परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है वाकई, इसके लिए तो ताली बजनी चाहिए। आप लोगों ने चेहरे बदल के ही सही सीटें तो जीती ही हैं। चलिए एक बार प्रवीण जी के पास चलते हैं, क्योंकि दिल्ली में ही चांदनी चौक से ये थे, तो इनसे मैं जल्दी से दिल्ली की बात हो रही है, एक रिएक्शन ले लूं। प्रवीण जी, उस दिन सुबह मैं बैठी हुई थी स्टूडियो में, कभी प्रवीण जी आगे चले, कभी प्रवीण जी पीछे चले, कभी प्रवीण जी आगे चले, आखिरकार जीत मिली है। क्या वजह रही कि मतलब आपको लगता है कि सीट बदल के ही आप एंटी इनकम्बेंसी क्या पुराने सांसदों पर थी तभी चेहरा बदलना पड़ा? और आप अपने बारे में और क्या करेंगे ये भी जनता को वो भी बताइए।
देखिए अंजना जी, एंटी इनकम्बेंसी नहीं थी, प्रो इनकम्बेंसी थी। एक तो ये बात अपने को समझना होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की विश्वसनीयता, भारतीय जनता पार्टी के समर्पित कार्यकर्ताओं की अटूट मेहनत, और अगर मैं ये कहूं कि कार्यकर्ताओं ने मेहनत की पराकाष्ठा को छुआ है तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। नब्बे दिन का चुनाव लड़ना कोई आसान काम नहीं है। और इसके अलावा अभी जैसा बिधूड़ी जी कह रहे थे, अरविंद केजरीवाल से दिल्ली के लोगों का मोह भंग हो गया। और चौथी बात कि जो जब जब हम नब्बे दिन के चुनाव में गए तो लोगों की जो हालत देखी है और उसमें मन, वचन और कर्म से जो वादे किए हैं, उन वादों को निभाने की जो हमने संकल्प लिया है, उसने कहीं ना कहीं मेरे कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोगों पर एक प्रभाव छोड़ा।
एक बात जो जिसका मुझे लाभ मिला कि मैंने 35 वर्ष व्यापारियों के क्षेत्र में काम किया और चांदनी चौक पूरे देश में एक वो कॉन्स्टिट्यूंसी है जिसमें डेढ़ सौ से ज़्यादा वो ट्रेड हैं जो पूरे देश को माल सप्लाई करते हैं। उसका मुझे ज़रूर फ़ायदा मिला, लेकिन कुल मिलाकर के देखें तो ये जीत पार्टी के कार्यकर्ताओं की जीत है।
करेंगे क्या क्या वो गिनाइए, तीन काम गिनाइए जो पाँच साल बाद आपसे पूछा जाए। तीन काम।
मैं कहूँगा आप छह महीने बाद पूछिए, पाँच साल तो का बड़ा लंबा सफ़र है।
ठीक है, ठीक है।
मैंने कहा कि <clears throat> मेरी एक्सेसिबिलिटी, मेरी अवेलेबिलिटी, मेरी कनेक्टिविटी और मेरा संवाद मेरे लोगों से बना रहे, उसके लिए मैं अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में फुटपाथ पर अपनी टेबल लगाऊंगा।
हम्म,
मैं 11 जून से ये काम शुरू करने जा रहा हूँ। मैं मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी में पटरी के ऊपर मैं अपनी टेबल लगा करके बैठूंगा।
कहां पर क्या लोकेशन होगी, कौन सी पटरी पर लगाएंगे?
तो इसकी शुरुआत चांदनी चौक घंटाघर से होगी।
घंटाघर से।
मेरे यहाँ म्यूनिसिपल वार्ड है, मैं हर म्यूनिसिपल वार्ड में रोस्टर के हिसाब से पटरी पर बैठ करके मैं अपना काम करूंगा।
हाँ, लगातार, ऐसा नहीं कि कुछ दिन फोटो खिंचवाने के लिए।
मैं गंभीरता से आपके चैनल पे कह रहा हूँ और मुझे पता है कि Anjana Om Kashyap और Chitra Tripathi की याददाश्त बहुत अच्छी है, तो आप लोग मुझे फिर पकड़ लेंगे, तो मैं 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 बैठूंगा।
ठीक है, अच्छा, ये पहला, पहली चीज हुई अवेलेबिलिटी। काम क्या करेंगे?
दूसरा, मैंने अनेक प्रकार की बातें कही। मैंने कहा कि मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में 200 बेड का मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल मैं 100 दिन के अंदर लेकर के आऊँगा, मतलब प्रपोजल पास करा करके लाऊंगा, मैं वो काम करूंगा। मुझे महिलाओं की फाइनेंशियल लिटरेसी के लिए बहुत काम करना है। उसमें लखपति दीदी जो आदरणीय प्रधानमंत्री जी का कार्यक्रम है, मैं उसे घर घर लेकर के जाऊंगा। इस प्रकार के मेडिकल है, एजुकेशन है। और मैंने एक बात जो कही, जो मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी में यूथ है, मैंने कहा मैं उनके लिए स्टार्टअप इंक्यूबेशन सेंटर अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में बनाऊंगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। और जो मैं आप बात आपसे कर रहा हूँ, मेरा होमवर्क तैयार है।
ठीक है,
11 जून को भी अगर आप मुझे बुला के पूछेंगे कि आप कैसे बनाएंगे, तो मैं आपको दस्तावेज दिखा करके बताऊंगा कि मैं ऐसे बनाऊंगा।
ठीक है। तो तीन चीजें आपने कही, एक तो फुटपाथ पर हम लोग जाएंगे उनको खोजने के लिए, दूसरा आपने हंड्रेड बेड्स का स्पेशलिटी हॉस्पिटल का है, टू हंड्रेड बेड्स का, जो आप सौ दिन में अप्रूवल ले लेंगे, और उसके बाद स्टार्टअप का इंक्यूबेशन सेंटर आप कह रहे हैं, तीन टैंजिबल।
एकदम 200 अप्रूवल बनने में, प्रोजेक्ट बनने। इसके अलावा और बहुत सारे काम है, तो मुझे पता है कि आप, आप छोड़ेंगे नहीं और हम भागेंगे नहीं।
ठीक है,
ठीक है, अब चांदनी चौक की चमक दमक आपसे कितनी बढ़ती है इस पर हमारी नजर रहेगी। बस्तर के सांसद महोदय हमारे साथ मौजूद है। मैं चाहूंगी कि सबसे पहले आप अपना परिचय दे दें। बड़ी खूबसूरत जगह है छत्तीसगढ़ का बस्तर, और आप लोगों ने क्या कमाल कर दिया। मध्य प्रदेश की उनतीस सीटें BJP लेकर गई, छत्तीसगढ़ में भी आप लोगों ने एक तरीके से क्लीन स्वीप कर दिया। तो सबसे पहले अपना परिचय दें और बताएं ये इतनी बड़ी कामयाबी कैसे हासिल की।
महेश कश्यप, बस्तर अभी सांसद। सबसे पहले हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद देता हूं, क्योंकि उनके दिव्य दृष्टि और हमारे देश के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी, अमित शाह जी, मेरे जैसा छोटा सा गांव, साठ परिवार का मेरा गांव है, सामान्य किसान परिवार का बेटा पहली बार सरपंच से सांसद तक पहुंचाने में उनका दिव्य दृष्टि मुझे पड़ा और मुझे भारत का लोकतंत्र का मंदिर का प्रतिनिधित्व करने का अवसर मिला है। और उस क्षेत्र से मुझे सांसद चुन के वहाँ के जनता भेजा है, जो नक्सलवाद से देश में सबसे ज्यादा ग्रसित क्षेत्र है और आजादी के सतहत्तर वर्ष के बाद भी जो जल, जंगल, जमीन और वन संपदा से भरा हुआ क्षेत्र है। congress पार्टी के लोग साठ साल शासन किए, लेकिन हमारे लोगों को जो मूलभूत सुविधाओं का अधिकार नहीं मिला, उसको पूरा करना मेरा पहला प्राथमिकता होगा।
वहां पर ट्रेन नहीं है। मैं जब गई थी वहां पर कवर करने के लिए, बड़े सारे लोगों ने कहा कि आज तक हमने सुना ही नहीं कि ट्रेन के छुक छुक की आवाज कैसी होती है। तो अब कहेंगे आप रेल मंत्री से यहाँ पर, अब तो आपकी सरकार बनने जा रही है, कि वहां बस्तर में तेजी से दौड़े रेल?
निश्चित ही हमारे बस्तर के लोगों को रेल की सुविधा नहीं मिला है। जब एक congress पार्टी के लोग जब बैलाडीला का लोहा को जापान के साथ समझौता करके बेचा भेजा और वहां के रेल लाइन बिछाया गया, लेकिन बस्तर के लोगों के मूलभूत सुविधाओं के आज भी रेल लाइन नहीं है। लेकिन हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में चलने वाली सरकार दली राजरा रेल रेल लाइन रावघाट तक हमने पहुंचाया है और आने वाला समय में जगदलपुर तक पहुंचाएंगे और वहां के लोगों को रेल सुविधा का हम उपलब्ध कराएंगे। और हमारे जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र है, आज भी रोड, सड़क, बिजली, पानी जैसे मूलभूत सुविधा से वंचित है, उसको पूरा पूरा करना हमारा पहला प्राथमिक होगा, क्योंकि हमारे मोदी जी के गारंटी के ऊपर बस्तर के लोगों ने भरोसा जताया है और मेरे जैसा सामान्य कार्यकर्ता को भारत का लोकतंत्र का मंदिर का प्रतिनिधित्व दिया है।
वहां पर पहले भी सरकार की ओर से कई ऐसे कामकाज किए जा रहे थे, सड़कों का चौड़ीकरण, क्योंकि वहां की सड़कें भी बड़ी खराब थी जब हम लोग पहुंचे थे रायपुर से बस्तर के समय। तो अभी अभी कौन कौन से कामकाज हो रहे हैं मौजूदा वक्त में और आगे वो तीन मुद्दे क्या रहने वाले हैं जिसको बस्तर में आप तेजी से आगे बढ़ाएंगे सांसद बनने के बाद?
देखिए, रोड के मामले में आज बस्तर बहुत कुछ सुधार हो चुका है बस्तर में, क्योंकि आदरणीय श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी का then है जो प्रधानमंत्री सड़क योजना उन्होंने लॉन्च किया और भारत के बस्तर के हर गांव तक आज रोड पहुंचाने में कहीं ना कहीं कामयाब हुई है और आज भी बहुत सारे क्षेत्र रोड से वंचित है, उसको पूरा करना हमारा पहला प्राथमिकता होगा। और पहला रेल लाइन, जिसके दूसरा स्वास्थ्य के क्षेत्र में आज बड़ा हॉस्पिटल हमारे यहाँ नहीं है। इसके अलावा शिक्षा के क्षेत्र में हमारे बहुत पिछड़ा हुआ है। इसके साथ साथ हमारे लोगों को स्वच्छ पीने के लिए पानी नहीं मिल रहा है जो अंदरूनी क्षेत्र में, ये हमारा पहला प्राथमिकता होगा। और आजादी के सतहत्तर वर्ष में जो मूलभूत सुविधा से वंचित है उनको पूरा करना हमारा पहला प्राथमिकता होगा।
अंजना, आप आगे बढ़े उसके पहले जल्दी से मैं चाहूंगी देश की जनता को ये बताइए, बस्तर एकमात्र ऐसा हिस्सा है जहां पर भगवान को भी, ईश्वर को दंडित किया जाता है गांव वालों की ओर से। तो मैं जरा, जरा चाहूंगी दो लाइन में बताइए कि कौन सा किस्सा है ये।
जी हाँ, हमारे बस्तर वहाँ का जो संस्कृति, परंपरा, रीति रिवाज सदियों पुराना जो संस्कृति है, जो मुगलों अंग्रेजों के शासनकाल से सुरक्षित रखा गया। और हमारे यहाँ जो देवी देवता होता है, वहाँ का देवी का प्रतीक होता है आंगा देव, उसका जो प्रतीक को अगर उनके जो दो तीन साल के अंदर उनका एक दंड रहता है और उसमें कोई किसी देवी देवता के द्वारा अगर कोई त्रुटि होता है तो उसको आंगा देव द्वारा दंडित किया जाता है। ये हमारी परंपरा। इसके साथ साथ हम भगवान राम का चौदह साल का वनवास का काल का सुनते हैं तो दंडकारण्य क्षेत्र का वर्णन आता है, वही क्षेत्र है बस्तर। इसलिए वहाँ के लोग अपने नाम के साथ आयतुराम, बुदरूराम, संतुराम, बैदुराम, इड़मोराम अपने नाम के साथ राम लिखते हैं। भगवान राम भी हमारा आराध्य है और वहाँ की संस्कृति हमारा प्रेम है।
जहाँ पग पग पे बदलती है संस्कृति और परंपरा, यही भारत देश है मेरा। अब हम पहुँचते हैं सीधा बाराबंकी उत्तर प्रदेश, और आप माइक संभालिए तनुज पुनिया। आप अब तनुज पुनिया जी ने 48 के मार्जिन से भी एक सीट मिली है एक सांसद को इस बार, 48 वोट से वो जीते हैं, लोएस्ट है। तो वहीं 10 लाख के ऊपर से भी congress के एक सांसद जीते हैं। आपने भी अच्छे खासे लगभग सवा सात लाख के आसपास वोट्स हासिल किए, पचपन फीसदी से ज्यादा बड़े मार्जिन से आपने हराया है BJP को। congress और Samajwadi party के गठबंधन ने जबरदस्त सफलता हासिल की है यूपी में, BJP को समेट दिया एकदम। तो आप पहले तो समझाइए कि वजह इस जीत की आपको क्या दिखाई देती है, और दूसरा आप क्या कमिट करेंगे ऑन कैमरा अपनी कंस्टिट्यूएंसी के लोगों को।
सबसे पहले तो मैं बता दूँ, मैं तनुज पुनिया बाराबंकी सुरक्षित सीट से सांसद हूँ, इंडिया गठबंधन से। देखिए, हमारे यहाँ मोदी जी आए थे, उन्होंने कहा था दो लड़के हैं, चुनाव लड़ने जा रहे हैं, चुनाव लड़वाने जा रहे हैं। तो जितने लड़के हमारे क्षेत्र में थे वो सारे लड़के वाकई में चुनाव लड़वाने के लिए निकल पड़े दो लड़कों के पीछे। जितने हमारे युवा भाई थे, बहनें थीं, सबने इस बार निस्वार्थ होकर के और लोगों को निकाला है अपने घरों से, वोट डलवाया है। और इसका एक और आपको इसका तथ्य, उसका एग्जाम्पल मैं दे दूँ कि यूपी में सबसे ज्यादा अगर परसेंटेज वोट, वोटिंग का हुआ है तो हमारे यहाँ बाराबंकी में हुआ है, 67.1% हुआ है। तो ये, ये बताता है कि किस तरह से हमारे जितने भाई थे, उस जितनी बहनें थी, वो निकल के लोगों को घर से पकड़ पकड़ के निकाल के वोट डलवा के आए। तो ये हमारे बगल में है, वहाँ 55%, 56%, 60% तक हुआ है, लेकिन हम लोग का बहुत ज्यादा हुआ है। तो जो लड़के लड़के कह रहे थे, जितना युवा था हमारा वो सब हमारे साथ निकला बाराबंकी में, सबने चुनाव लड़वाया। हम चुनाव लड़े नहीं है इस बार। बहुत मतलब जिस तरह से मैं पहले भी चुनाव लड़ता हूँ उस समय लड़ता था, इस बार लड़ना नहीं हुआ, बस जाता था गांव में। हम लोग के जितने नेता थे वो गांव जाते थे, जनता चुनाव लड़वा रही थी हमसे।
एक सवाल मेरा है, प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि कम से कम इस बार ऑपोजिशन, अब जबकि उनकी सीट ज्यादा है, वो देश की संसद को चलने दे। एक युवा सांसद के तौर पर आपको नहीं लगता है, मैं आपको भी लड़का ही मान रही हूँ, तो आजकल तो सांसदों की उम्र तो मानी जाती है पचास के बाद ही शुरू होती है, सब पचास तक युवा रहते हैं। मेरा प्रश्न आपसे यह है कि क्या आप चाहेंगे कि देश की संसद में हो हल्ला कम, डिसरप्शन कम, चर्चा हो? हम लोग भी मतलब इंतजार करते हैं कि आज बहस सुनेंगे, आज देखते कौन नई नया सांसद है जो अच्छा बोलेगा, मौका ही नहीं मिलता वहां पे सब वेल में। आप चाहते हैं कि देश की संसद अच्छे से चले?
नहीं नहीं, बिल्कुल चाहते हैं अच्छे से संसद चले, और आ, क्योंकि सरकार की कमियां निकालना हमारा काम है, जो अगर कुछ गलत हो रहा है तो वो हमारा काम है, उसको पॉइंट आउट करना।
और अगर ढंग से अगर सरकार हमारी बात सुनेगी तो ही तो चर्चा अच्छे से होगी। अगर हमको मौका मिलेगा, अगर उसी में कह देंगे नहीं तुम बकवास कर रहे हो, शांत बैठ जाओ, तो तो हल्ला होगा ही फिर। लेकिन अगर हमारी बात को भी अच्छे से सुना जाएगा, अगर हमारे पॉइंट्स को सीरियसली लिया जाएगा, तो फिर तो फिर संसद भवन बहुत अच्छे से चलेगा। संसद भवन में हम चाहते हैं कि सरकार अच्छे से चले। देखिए, जीत के तो हम सब लोग यहाँ पे आए हैं, अलग अलग पार्टियों से हैं सब लोग, लेकिन जो है अगर काम नहीं करेंगे तो पांच साल बाद, पांच साल क्या पांचों साल जनता को मुंह दिखाना है।
हाँ। हाँ। और यही निवेदन आप लोगों से भी है कि लड़िए जितना लड़ना लड़ते रहिए, लेकिन क्वेश्चन आवर चलने दीजिए। जब आप जनप्रतिनिधि के तौर पर अपने क्षेत्र के सवाल क्वेश्चन आवर में उठाते हैं, क्वेश्चन आवर भी नहीं चलने दिया जाता है।
एग्जैक्टली।
इससे दुर्भाग्य क्या हो सकता है कि चुन को पहुंचाए पुनिया साहब को, गदगद है जनता, और क्वेश्चन आवर में तीन काम जल्दी से।
देखिए, हमारा क्षेत्र में एक तो पेपरमिंट की खेती होती है बहुत ज़्यादा, बहुत अच्छी खेती होती है, हर चीज़ में, टूथपेस्ट से लेकर चॉकलेट, टॉफी सब में पेपरमिंट पड़ता है। लेकिन उसके ऊपर अभी तक सरकार कंफ्यूज है कि वो कृषि कृषि में आएगा कि गुड्स एंड सर्विस में आएगा। मंडी टैक्स भी लग रहा है, जीएसटी भी लग रहा है, तो उससे बहुत परेशान है। 2015-16 के पहले बहुत अच्छा रेट मिला करता था पेपरमिंट का, लेकिन अब अब उसको हज़ार के नीचे, पंद्रह सौ, दो हज़ार तक मिलता था, अब हज़ार के नीचे हो गया है वो। तो अब वो जीएसटी लोगों को खट, खटकता है, जीएसटी वो दे नहीं पाते हैं, बहुत नुकसान होता है। तो उसको पहले तो सरकार से क्लियर करवाना है कि ये पहले बताइए एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है कि ये
वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में वहां पर क्या है?
वहां पे वो स्टोल होता है, स्टोल, स्टोल हैंडलूम वाला, जी जी,
स्टोल है जो हैंडलूम वाला, मैं गई थी वहां कवर करने के लिए, वो जो स्टोल्स बनाते हैं बहुत सारे हैंडलूम वाला, वो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, उसको भी और प्रमोट कर सकते हैं आप। दूसरा काम
उसको भी प्रमोट करना है। दूसरा काम है हमारे यहाँ एक रोजगार की बहुत कमी है। युवा भाई बहन जितने हैं वो बहुत परेशान हैं, रोजगार की व्यवस्था करानी पड़ेगी।
कैसे?
अब लोग जो हमारी सरकार की स्कीमें होंगी या फिर व्यक्तिगत रूप से किसी से बात करके वहाँ पे फैक्ट्री वगैरह खुलवाई जाए, हाँ। लेकिन रोजगार वहीं चाहिए। लोग जाते हैं, कई बार ऐसा सुना है कि रोड पे जा रहे थे, दिल्ली जाना था काम करने के लिए, एक्सीडेंट हो गया, खत्म हो गए। तो ये ये बहुत सारे किस्से हमारे यहाँ होते हैं। तो ये एक रोजगार की बहुत समस्या है हमारे क्षेत्र में। और ज्यादातर लोग क्योंकि बाराबंकी लखनऊ से सटा हुआ है, तो लोग लखनऊ जाते हैं, कानपुर जाते हैं, दिल्ली तक आते हैं, हर जगह बाराबंकी के आपको लोग मिलेंगे, वो सब रोजगार के सिलसिले में जाते हैं। तो एक रोजगार भी बहुत बड़ा मुद्दा है हमारे
जी
ठीक है, तो
यहाँ।
धन्यवाद, धन्यवाद।
चलिए युवा चेहरे की तो यहाँ पर बात हो गई है, अब जरा बात महिलाओं की कर लेते हैं, क्योंकि चुनाव के दरमियान लगातार युवाओं को अपने पाले में करने के लिए और महिलाओं को पाले में करने के लिए इंडिया और nda दोनों में जबरदस्त तरीके से घमासान चढ़ा। हमारे साथ मध्य प्रदेश की सांसद मौजूद हैं। चूंकि पूरी सीटें चली गई हैं BJP के खाते में, तो बताने की जरूरत नहीं है। मैं चाहूंगी सबसे पहले आप अपना परिचय दें, किन मुद्दों पर जीत कर आई और तीन बड़े मुद्दे क्या हैं जो सांसद बनने के बाद सबसे पहले आपकी प्राथमिकता होगी कि उसको पूरा किया जाए।
मैं सावित्री ठाकुर, धार मऊ लोकसभा सीट, मध्य प्रदेश से।
हमारे मुद्दे, हमारे क्षेत्र के जो मेरा धार जिला है, ट्राइबल जिला है, और वहाँ पर रेल का है कि हम आज तेज गति से काम चल रहा है, पर जल्दी से आ जाए। दूसरा, हम स्वास्थ्य और शिक्षा को लेके चल रहे हैं, क्योंकि आदिवासी ट्राइबल जिला जिला बड़ा है, तो हमारे यहाँ केंद्रीय विद्यालय बीच में जब मैं दूसरी बार की सांसद हूँ और एक बार मैंने दिया, कुछ कमी से वो नहीं हुआ है, वो एक और हो जाए जिले में ताकि बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले। दूसरा, ट्राइबल जिला विंध्याचल और मालवा में हमारा डिवाइड है, तो स्वास्थ्य की भी थोड़ी वहाँ पर चिंता हम करते हैं। तो स्वास्थ्य का एक पहाड़ी क्षेत्र है, महिलाओं को स्वास्थ्य सुविधाएं मिले, इसकी चिंता है। दूसरा, वहाँ पर क्या है कि आदिवासी ट्राइबल जिला लोग छोटे मोटे पढ़ाई करके अपने काम में ही लगते हैं। बहुत सारी समस्या है कि वैसा एक मेरा पीतमपुर क्षेत्र है जो बड़ा औद्योगिक, उसको मिनी हमारा भारत कहते हैं, मिनी प्रदेश कहते हैं। वहाँ पर सभी जाति धर्म के लोग मिलते हैं। इसके अलावा बहुत सारी चीजें जब मैं 2014 में लोकसभा चुन के आई थी, ऐसी चीजें मैंने जो की थी जो आज वो है। आज
दो तीन बातें आपकी बातों से मैं निकालूंगी। आपने कहा कि अभी शिक्षा के क्षेत्र में, विकास के क्षेत्र में, रेल के क्षेत्र में बहुत सारे काम किए जाने बाकी हैं। अब 2003 से वहां पर BJP की सरकार है, 2018 में छह महीने के कमलनाथ के शासनकाल को हम हटा देते हो। इतने समय BJP की सरकार रहने के बावजूद ये कामकाज आपके इलाके में क्यों नहीं हुए? दूसरा सवाल है, देश भर में अगर आदिवासियों की हम बात करें तो किसी एक राज्य में सबसे ज्यादा आदिवासी अगर कहीं है तो वो मध्य प्रदेश है, उनका उनकी वोटर संख्या बहुत ज्यादा है। तो वहां पर यह कामकाज उस तरीके से आगे क्यों नहीं बढ़ पाए जिसको आज आपको यहां पर बताना पड़ रहा है?
देखो, आज भी हमने जब मैं 2014 में मेरा रोड में नहीं होता हुए, जब भी हमने एक पीतमपुर बड़ा क्षेत्र है और वहां पर बहुत सारे लोगों को रोजगार मिल रहा है, उसके बावजूद मैंने धामनोद जैतापुर में खुलवाया, वहां महिलाओं को हम रोजगार दे रहे हैं। दूसरा हमारा मालवा क्षेत्र है जो बदनावर क्षेत्र आता है, वहाँ भी हमने प्रधानमंत्री जी ने मेगा फुटवर्क के माध्यम से वहाँ भी लोगों को रोजगार देने का ऐसा नहीं काम किया है। पर कई जगह ऐसा क्षेत्र है जैसा पहाड़ी क्षेत्र है, वहां पर सुविधाएं नहीं पहुंच पाती।
हाँ, बिल्कुल।
हम ये चाहेंगे कि इस बार जो मैं बनी हूँ वहां सुविधाएं भी पहुंचे।
अब जरा हमारे दर्शकों को ये भी बता दीजिए, ये मध्य प्रदेश वालों ने कौन सा जादू किया है अपने इलाके में, क्योंकि कई सोशल मीडिया पर मैं पढ़ रही थी, सब लोग बता रहे हैं कि मध्य प्रदेश वालों से यूपी वाले BJP के लोग ही चला रहे हैं इस तरह का कैंपेन कि सीख लें। पूरी की पूरी उनतीस सीटें आप लोगों ने अपने नाम कर ली है। क्या जादू किया इतने सालों की आपकी सत्ता है। 2014, 2019, 2014 में आप लोग 27 पर जीते, उधर वो लोग दो पर जीते। 2019 में एक छिंदवाड़ा वो जीते, आप लोग 28 पर जीते, और इस बार पूरा ही क्लीन स्वीप कर लिया। क्या किया BJP ने वहां पर?
देखो, मध्य प्रदेश भारत का दिल माना जाता है और दिल माना जाता है भारतीय जनता पार्टी की नींव हुई वहां से मध्य प्रदेश से रखी गई, वो संगठन का कमाल है और माननीय नरेंद्र मोदी जी का एक कमाल है। जो माननीय नरेंद्र मोदी जी की जो जन कल्याणकारी योजनाएं हैं जो नीचे लेवल पे जो जा रही है और मोदी जी की जो गारंटी है, मतदाताओं ने विश्वास किया है और हम दूसरी बार चुन के आए।
चलिए, बहुत धन्यवाद आपका। तो कम से कम अंजना, आज हम उम्मीद करते हैं इतने सारे सांसद इस वक्त बैठे हुए हैं जिनमें एक ही महिला सांसद हमारे साथ मौजूद हैं।
धन्यवाद।
अगली बार जब आरक्षण के बाद स्थिति यहाँ की यकीनन बदल जाएगी और ज्यादा मजबूती से महिलाएं अपनी आवाज को आगे बढ़ाएंगी।
तो अब आइए आपको मिलाते हैं एक और सांसद से जो congress पार्टी से है, किरण रेड्डी जी। इनको कहीं निकलना है तो आप जल्दी से अपना परिचय हमारे दर्शकों को सबसे पहले तो बताइए कि आप क्या-क्या सोच रहे हैं, क्या है आपके एजेंडे पर, और तीन काम जो आप कमिट करके जाएंगे ऑन टीवी।
मैं तेलंगाना से हूँ, मेरा नाम चामला किरण कुमार रेड्डी है। मैं पहले बार सांसद बन के आया और मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी हैदराबाद के 40-50 किलोमीटर दूर है और इससे पहले भी हमारे ही congress के सांसद थे, मैं वहाँ जीत के फिर आए। और यहाँ हमारा चीफ मिनिस्टर पहले हमारे 10 साल से तेलंगाना देने के बाद भी हम सत्ता में नहीं थे। 6 महीने पहले हम congress सत्ता में आए तेलंगाना में। हम उधर थोड़े गारंटीज दिए, वो गारंटीज के हिसाब से 150 डेज ऑफ हमारा 150 दिन का जो रूलिंग था उसके माध्यम से जो भी फायदा हुआ उस पब्लिक ने मेरे को फिर वोट दे के आज जिताया, तो वही मेरे को फुलफिल करना है। दूसरी चीज क्या है, 40-50 किलोमीटर दूर हैदराबाद से होने के बाद भी हमारे पास ज्यादा से ज्यादा फार्मर्स है। हमारा तेलंगाना में 2014 से पहले congress रूलिंग था, जब इरिगेशन प्रोजेक्ट्स पेंडिंग था वो पेंडिंग ही रह गए, क्योंकि हमारा केसीआर साहब जो बीआरएस से 10 साल से वहां जीत के काम किया, वो सिर्फ एक दो प्रोजेक्ट्स के ऊपर ध्यान दिया जहां पेंडिंग प्रोजेक्ट्स को नहीं करना चाहते, because he want to do the signatory projects for himself. So मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी में 5 प्रोजेक्ट है, उनके नाम है बुनियाद गानी, तिम्मा रेड्डी और हमारे पास जो मूसी रिवर है उसके ऊपर जो प्रोजेक्ट्स है, जो इरिगेशन 4-5 लाख एकड़ के इरिगेशन को सप्लाई करने की जरूरत है, तो वहाँ पेंडिंग प्रोजेक्ट्स को मेरे को करना है इमीडिएटली।
ठीक, तो ये, ये, ये रेवंत रेड्डी और राहुल गांधी के कॉम्बो ने आपको जिताया, इस पर आप बोलिए।
सो
और BJP बहुत खुश है, उन्हें लग रहा है कि हमारी सीटें तेलंगाना में बढ़ी हैं।
थी जीत BJP थी 100% रेवंत रेड्डी जी और राहुल गांधी का जो कॉम्बिनेशन पे ही हमारे जैसे पहले बार सांसद बने, कोई बड़ा नेता नहीं रहता है, पहले पहचान अभी बन गया है ना हमारा, तो हम जब पहले बनता है तो पार्टी के माध्यम
अच्छा, ये पहली टाइम सांसद वाला फीलिंग जरा बताइए हमारे दर्शकों को, सब जानना चाहते हैं। आजकल बहुत सारे बच्चों में पॉलिटिकल एस्पिरेशंस भी होता है, तो कुछ मजेदार बताइए कि पहली पहली बार कुछ हुआ हो आपके जीवन में सांसद बनने के बाद, और लोगों की नजरें बदलती हैं क्या?
पहले 100% बदलते ना। मैं तो यूथ congress का वर्कर हूँ, एनएसयूआई का वर्कर हूँ, एक मिडिल क्लास फैमिली से आया है और मेरे को ये मौका दिया था congress पार्टी लड़ने के लिए वहाँ। और हर आदमी का एक ख्वाहिश रहता है कि मेरे यूथ congress एनएसयूआई के भाई बहुत लाखों लोग में काम करता है, सबको मौका नहीं मिलता है।
हम्म।
मेरे को मौका मिले तो आज पूरे दुनिया मेरी तरफ देख रहे कि हम भी एक दिन ऐसे कामयाबी हो सकता है बोल के।
तो सुबह उठ के कुछ नया लगता है जीवन में, कुछ लगता है ऐसे कुछ हासिल किया बड़ा।
सुबह घर घर के घर के सामने तो लोग रहते हैं बहुत मिलने के लिए, वो क्योंकि पहले तो आपको एक यूथ congress के लीडर में क्या ऑर्गेनाइजेशन के आप कनेक्टेड है, अभी 18 लाख वोटर के आप रिप्रेजेंटेटिव है, तो आपके ऊपर बहुत जिम्मेदारी है।
अच्छा। हम्म।
मैं तो महसूस कर लिया तीन दिन में ज्यादा जिम्मेदारी है मेरे ऊपर। जीत का खुशी एक ही दिन था, तो दूसरे दिन से रियलाइज कर लिया मैं कि ये जीत एक ही दिन का खुशी है, लेकिन अभी ये लोगों का जो जिम्मेदारी है, अगर मिलना है आज के दिन तो मोबाइल फोन है और मोबाइल फोन नंबर हर लोगों के पास है, तो हर आदमी मोबाइल पे कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म।
अगर 24 घंटे में अगर फोन नहीं उठे तो दूसरे दिन ही आपका नाम खराब होने वाला है। <laughs> तो
ये आपने बहुत अच्छा किया। कई बार ऐसा होता है कि सांसद बनने के बाद लोग फोन नहीं उठाते हैं, तो अगर एक्सेसिबिलिटी आप बरकरार रखें, और ऐसे भी कई सांसद हैं मैं आपको बताऊं जो कि आज भी पत्रकारों के अगर आप उनसे बात करें तो वो फोन उठाते हैं, जो कि चार चार पांच पांच साल से है, तो उससे फर्क तो पड़ता ही है।
डेफिनेटली क्या होता है,
तीन काम अब आपको कमिट करना है सर, छोटे छोटे तीन लाइन,
एक, एक तो इरिगेशन का प्रोजेक्ट, पेंडिंग इरिगेशन प्रोजेक्ट्स को करना है।
ठीक है। हम्म।
दूसरा हमारे पास जो government pending, uh, schools and colleges का बिल्डिंग्स जो भी है पेंडिंग था, क्योंकि हमारे पहले गवर्नमेंट ने हर कॉन्स्टिट्यूंसी में एक डिग्री कॉलेज, हर मंडल में एक जूनियर कॉलेज का वादा किया, वो फुलफिल नहीं किया। बच्चे पढ़ने के लिए बहुत दूर हैदराबाद तक जाना पड़ रहे और महंगाई इतना बढ़ गया सच में। आज BJP के सत्ते में 10 साल में और एक तीसरे बार भी मौका मिला, मैं सोचता हूँ ये कम से कम कॉमन मैन के बारे में सोचने के लिए, क्योंकि मेरे गांव से जो लोग हैं जो हैदराबाद में जो डिग्री पढ़ के, इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ के ऑलरेडी डिग्री हासिल हुआ है, लेकिन उनको काम करने के लिए दिक्कत इसीलिए हो रही है कि उनको जो काम मिलना है वो नहीं मिल रहे, जो काम मिल रहे वो तनख्वाह मिल रहे, उसमें रेंटल को जाने का रेंट, रेंट और डे टू डे एक्सपेंडिचर में उनको माइनस टेन थाउजेंड में जा रहे हो।
हम्म। ठीक जी
तो माँ बाप बोल रहे बेटा आ जाओ गांव में रुको, पढ़ के फिर फायदा क्या है, अगर दस हजार जेब से हम ही भेजना है तो तू नौकरी करके हैदराबाद में क्या करने वाला है।
ठीक। जितनी अच्छी बहस आप यहाँ छेड़ रहे हैं ना, पार्लियामेंट में भी चलने दीजिएगा, ऐसी बहस अच्छा, एक सवाल बस आप सबसे था, इनमें से कितने फर्स्ट टाइम पार्लियामेंटेरियंस हैं हमें माननीय सांसदों से?
हंड्रेड परसेंट चल।
वाह, यह देखिए क्या बात है सर, क्या बात है, फुल हैशटैग रिस्पेक्ट, मतलब इस उम्र में भी आपने जो है फतेह हासिल की। पर ये जो फर्स्ट टाइम जीतने का जज्बा होता है, ये भी आप लोग जरूर बताइएगा जब आपकी बारी आएगी। बहुत धन्यवाद सर आपका। बैठे।
तेलंगाना से अब जरा राजस्थान चलते हैं। कड़ी और बड़ी टक्कर वहां पर देखने को मिली है इस बार BJP की सरकार बनाने के बावजूद congress ने जिस तरह की चुनौती दी है। तो सांसद जी सबसे पहले अपना परिचय दीजिए और बताइए कि कौन सा वो आधार रहा जिसकी वजह से आपको वहां की जनता ने इस तरह का जनादेश दिया है।
दामोदर अग्रवाल, भीलवाड़ा से सांसद हूं। भीलवाड़ा इस बार हॉट सीट रही है। congress के एक बड़े नेता सीपी जोशी मेरे सामने थे और भीलवाड़ा की जनता ने मुझे तीन लाख पचपन हजार से जिताया है।
क्या बात।
मैं इस जीत का श्रेय नरेंद्र भाई मोदी जी को देता हूं और मैं पिछले 50 बरस से जो वहां काम करता हूं तो मेरी कनेक्टिविटी को देता हूं। मैं लोकसभा में बीस हजार से अधिक व्यक्तियों को नाम से बुला सकता हूं।
याद करके रखा है।
जी, दस हजार से अधिक तो नंबर हैं और जैसा अभी उन्होंने बताया दस ही हजार नंबर में से एक भी ऐसा फोन नहीं है जो मेरे पास फीड हो और मैंने उसको रेस्पॉन्स नहीं दिया हो, चाहे रात को दो बजे मुझे फोन करना पड़े। इस कनेक्टिविटी का मुझे बहुत लाभ मिला और भीलवाड़ा को हमने बहुत ही मजे से जीता। और
क्या तीन बड़े काम करने जा रहे हैं सांसद जी? आप इतने बड़े प्रचंड जनादेश के साथ आप जीत कर आए हैं सीपी जोशी को हराकर, तो तीन बड़े काम ऐसा क्या है जो आप भीलवाड़ा की जनता के सामने अब अगले पांच सालों में रखने जा रहे हैं?
भीलवाड़ा हिंदुस्तान का मैनचेस्टर है, वहाँ टेक्सटाइल इंडस्ट्री का वहाँ के रोजगार में बड़ा कंट्रीब्यूशन है।
बिल्कुल।
तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में वहाँ टेक्सटाइल पार्क आना ही चाहिए था, लेकिन अशोक गहलोत जी ने राजनीति की और जोधपुर जहाँ एक लूम नहीं एक मीटर कपड़ा नहीं बनता है, वहाँ टेक्सटाइल पार्क का प्रपोजल भेजा जो टेक्निकली फिट नहीं था और इसलिए राजस्थान टेक्सटाइल पार्क से महरूम रह गया।
अब यहाँ पर भी आप अशोक गहलोत को ही कोस रहे हैं, अब तो आ गई ना BJP की सरकार, अब तो बताइए क्या कर रहे हैं आपके मुख्यमंत्री जी, अब ये लेकर आएंगे, ये कब होगा?
नहीं, जो वो अब हम टेक्सटाइल पार्क लाएंगे, मैं ये कह रहा हूं, हमारा हक है वो।
बस ऐसा हो कि हम एक बार हम कमिटमेंट कर देते हैं तो फिर अपनी भी नहीं सुनते।
आप अंजना जी, मैं आपको भी खूब जानता हूं, खूब जानता हूं, आप कसौटी पे कस लेना, आप मुझे कम जानती हैं क्योंकि मैं बहुत कमिटेड आदमी हूं और मैं, मेरा एक तकिया कलाम है, मैं मजाक भी गंभीरता से करता हूं,
<laughs> सभी सांसद इसी भाव से काम करें। <laughs> ठीक जी, वाह वाह,
क्या बात है। <laughs> अच्छा
इसलिए आप निश्चिंत रहिए, टेक्सटाइल पार्क आएगा।
अच्छा, आप जरा ये बता दीजिए
क्या बात है। चल
दूसरा मेरा विषय रहेगा कनेक्टिविटी का।
राजस्थान में
हम्म
तीसरा विषय रहेगा हमारे वहां ट्रैफिक व्यवस्था बहुत बेहाल है, लोग बहुत परेशान रहते हैं, उससे उनको तुरंत निजात मिले।
हम्म हम्म
और हमारे यहाँ रोजगार के सृजन के लिए नई इंडस्ट्रीज कैसे आ सकती है, एक सिरेमिक जोन भी वहां प्रस्तावित है, वो कैसे आ सकता है, क्योंकि लोगों की बेहतर जिंदगी उनकी बाइंग कैपेसिटी से क्रिएट हो सकती है, उस पर मेरा बड़ा जोर रहेगा।
इतनी टक्कर कैसे हो गई वैसे राजस्थान में? जल्दी से दो लाइन बताइए। congress पार्टी एकदम जोश के साथ इस बार थी मैदान में वहां पर।
इतनी टक्कर कैसे हो गई है तो सोचकर बैठकर चिंता का विषय है, उसमें से जो रास्ता निकलेगा वो निकालेंगे। क्योंकि मैं स्वयं चुनाव में व्यस्त था तो बहुत अधिक जानकारी इसकी मुझे नहीं।
पहली बार आप लोकसभा के लिए चुने गए हैं?
पहली बार नहीं, मैंने चुनाव में जिंदगी में पहली बार लड़ा है।
पहली बार लड़ा है।
मैं 2005 में काउंसलर बना था, पार्षद, और उसके बाद ये पहला
क्या बात है।
तो ये BJP वाले टिकट नहीं देते थे या आप चुनाव मैदान में जाना नहीं चाहते थे?
चुनाव लड़ा है। नहीं, मैं तो टिकट चाहता था, लेकिन मेरे ऊपर कृपा दृष्टि नेतृत्व की पहली बार हुई है और मैं उसका परिणाम दूंगा, आप निश्चिंत।
हाँ, और जज्बा देखिए ना सर, आप लगे रहे, मतलब ये बात है कि मैं भी अभी मजाक सीरियसली ही कर रही हूँ।
पचपन बरस से लग रहा हूं, आप गंभीरता से करिए।
<laughs> चलिए अगले खंडवा लिए चलते हैं।
Thank you, धन्यवाद।
बहुत धन्यवाद सर आपका, बहुत धन्यवाद माननीय सांसद जी। अगले सांसद जी हमारे साथ हैं। चला जाता हूं किसी की धुन में, मतलब किशोर कुमार की धरती खंडवा से।
किशोर कुमार, किशोर कुमार जी की नगरी। मैं ज्ञानेश्वर पाटिल खंडवा मध्य प्रदेश से हूँ
जी।
आज आपको किशोर जी का एक गाना सुनाना होगा, क्योंकि हमेशा बहुत प्रतिभावान लोग भी संसद पहुँचते हैं।
ओमकारेश्वर आ, मैं ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग जो है खंडवा लोकसभा क्षेत्र से आता हूँ और संत सिंगा महाराज जी जिन्होंने 500 वर्ष पहले ये घोषणा की, की थी कि नर्मदा माई मेरे चरणों में आएगी, ऐसे संत भी खंडवा लोकसभा क्षेत्र में है और दादा धुनी वाले की नगरी खंडवा और उसके साथ साथ किशोर कुमार जी की नगरी जो पूरे देश भर में खंडवा का नाम रोशन किया, ऐसे किशोर कुमार जी की नगरी से मैं आता हूँ। और भारतीय जनता पार्टी से दूसरी बार क्षेत्र की जनता ने मुझे आशीर्वाद देकर क्षेत्र की जनता की आवाज़ बनाकर लोकसभा में भेजा है। और मैंने लोकसभा में पहली बार आकर हमारे किसानों के मुद्दों से शुरुआत करी थी। प्रधानमंत्री फसल बीमा की मांग रखी और प्रधानमंत्री फसल बीमा की शुरुआत हमारे क्षेत्र में, क्योंकि बड़ी मात्रा में मेरे क्षेत्र में केले की फसल होती है, कपास की फसल होती है और सोयाबीन की फसल होती है और किसानों के खेत तक पानी पहुंचे ये मेरी मंशा है, क्योंकि लगातार हमारे यहाँ पर डबल इंजन की सरकार ने काम किया है और निवृत्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने भी आ, किसान के खेत तक पानी पहुंचाने में भरपूर मदद की है। खंडवा लोकसभा क्षेत्र ऐसा है जहां लगभग 5000 मेगावाट से अधिक बिजली का उत्पादन होता है और लगभग साढ़े तीन लाख हेक्टेयर जमीन सिंचित जो योजनाएं पर काम चल रहा है वो कंप्लीट हो जाएगी दो साल के अंदर, तो साढ़े तीन लाख हेक्टेयर जमीन में किसान के खेत तक पानी पहुंचेगा, जिससे निश्चित रूप से हमारा किसान समृद्ध होगा। और आने वाले समय में कि जो क्षेत्र बचा है उस क्षेत्र के किसान के खेत तक पानी पहुंचाना मेरी प्राथमिकता है। और कृषि आधारित उद्योग लगे और उस उद्योगों के माध्यम से हमारे यहाँ के युवा लोग जो है बाहर रोजगार के लिए जाते हैं, उन लोगों को रोजगार वहीं पर मिले। लाडली लखपति दीदी बनाकर हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी का जो सपना है कि लखपति दीदियों को बनाना है, तीन करोड़ बहनों को लखपति बनाना है, तो उस दिशा में एक एक परिवार तक जाकर हमारी ज्यादा से ज्यादा बहनें लखपति बने, इस दिशा में काम करना है।
हम्म
और उसी के साथ साथ हमारे आज हम लोग सौभाग्यशाली कि हमारे चाहे हमारी लाडली बहनों ने हो या हमारे लाडली लक्ष्मियों ने हो, भरपूर आशीर्वाद देकर सरकार बनाने में बड़ी मदद करी है।
ठीक है, ठीक है। अपनी संसदीय सीट का वो अस्पताल बताइए जहां पर आप भी जाकर अपना इलाज कराते हो। अपने संसदीय सीट का वो स्कूल बताइए जहां आपको लगता है कि हम अपने बच्चों को भी पढ़ा सकते हैं। इस दिशा में हमारे देश के सांसद क्या काम करेंगे?
देखिए कि मैं समझता हूँ कि पिछले तीन वर्षों के अंदर हमारे मध्य प्रदेश के, मतलब मेरे संसदीय क्षेत्र में जो सरकारी स्कूलों का रिजल्ट काफी अच्छा आया है।
बोर्ड की एग्ज़ाम का रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, क्योंकि आ, मैं भी एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ा था, बहुत मध्यम परिवार से आता हूँ, तो उस स्कूल से पढ़कर शुरुआत करी और उसके बाद आज मुझे इस बात का गर्व है कि मेरे संसदीय क्षेत्र में सरकारी स्कूलें जो है बहुत अच्छी अच्छी स्कूल है और जो प्राइवेट स्कूल है वो भी काफ़ी अच्छी है।
ठीक। हम्म।
और उसके साथ साथ स्वास्थ्य की सुविधाओं के लिए चाहे हमारे बुरहानपुर में भी करीबन सौ बेड का हॉस्पिटल वहाँ काम करता है, खंडवा में काम करता है और दोनों जगह थोड़ा स्वास्थ्य की सुविधाओं में सुधार की आवश्यकता जरूर है, लेकिन आने वाले समय में आपको विश्वास दिलाता हूँ आपके चैनल के माध्यम से क्षेत्र की जनता को कि स्वास्थ्य की सुविधाओं को और शिक्षा को प्राथमिकता के आधार पर उस पर ध्यान देकर काम किया
अस्पताल? ठीक है। हाँ। बिल्कुल। और यही निवेदन आप सबसे भी हाथ जोड़कर है, एक अस्पताल ऐसा हो जहाँ सांसद मंत्री अपना इलाज करा सके, ऐसे स्कूल हो जहाँ आपके बच्चे पढ़ सके, तभी तस्वीर बदलेगी, तभी सबसे बड़ा आपका कंट्रीब्यूशन अपने इलाके में हो।
जरूर।
किशोर दा के घर का जल्दी से बताइए, उनका देखिए म्यूजियम तो आपने बना दिया है, लेकिन उनके घर को थोड़ा सा भी ठीक करने की जरूरत है।
जी देखिए, उनका घर जो है क्योंकि प्राइवेट घर है, सरकार उसमें कैसे करेगी? उनके परिवार के लोग जो है उसमें जिस तरह से सहायता सहयोग देना चाहिए उनके परिवार के लोगों की तरफ से सहयोग नहीं मिल रहा है।
अच्छा।
हमारी सरकार ने, शिवराज जी की सरकार ने उनके म्यूजियम बनवाकर वहां पर क्षेत्र की जनता के लिए एक बड़ा मैसेज देने का काम किया कि उनकी अंतिम इच्छा थी कि उनका अंतिम संस्कार खंडवा में होना चाहिए और अंतिम संस्कार खंडवा में करके उनके नाम से उनके लाया गया, उनके नाम उनकी समाधि स्थल बनाया गया, उनके याद में एक बड़ा म्यूजियम वहां पर बनाया गया है।
हम्म। हाँ। किया, उनको लाया गया यहाँ पर, अंतिम संस्कार वहीं हुआ था किशोर दा का।
और
अच्छा, ये ये आपने क्लियर किया, उनके परिवार के लोग अभी वो घर नहीं दे रहे कि उसको ठीक किया जाए, क्योंकि बहुत जर्जर हालत में।
जो घर के लिए वो उनके परिवार के लोग वो पैसा मांगते हैं कि सरकार ने पैसा देना चाहिए, तो सरकार क्यों पैसा देगी? सरकार वो यदि डोनेट करे तो सरकार उसमें कुछ न कुछ विचार करके काम करेगी।
ठीक, धन्यवाद, बहुत बहुत बधाई।
मध्य प्रदेश से आ जाते हैं, जरा अंडमान निकोबार चलते हैं। वैसे तो वहां जाने के लिए हवाई जहाज या फिर पानी वाले जहाज की जरूरत पड़ती है, लेकिन यहाँ पर चार कदम चल के ही हम सांसद जी के पास पहुंच गए। चार बार से आप जीत कर आ रहे हैं। पहले काजू की खेती होती थी, अभी वहां पर बंद हो गई। काला पानी की सजा वहीं पर सेल्युलर जेल है, वहां पर दी जाती रही है। ये बताइए सांसद जी, चार बार से वहां की जनता का आशीर्वाद, वो कौन से मुद्दे हैं जिसके आधार पर आपको मिल रहा है? अपना परिचय दीजिए, नाम बताइए, कितने वोटों से जीते, वो सारी डिटेल बताइए।
मेरा नाम विष्णु पदरा है। मार्जिन था ट्वेंटी फोर थाउजेंड। congress को हरा के मैं आया हूँ। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में मोदी जी का सरकार के माध्यम से सिंगापुर का तरह ट्रांसशिपमेंट पोर्ट कैम्बेल में बनने जा रहा है। उसका काम शुरुआत हो चुका है। अंडमान मिनी इंडिया है, सारा भारत के लोग भी है, ट्राइबल्स भी है।
बिल्कुल,
उस धरती आज़ादी की क्रांति की धरती है।
यहाँ पर बड़े सारे लोग बैठे हुए हैं जो पहली बार चुनकर आए हैं। आप चार बार के सांसद, तो ये बताइए वो कौन सा फॉर्मूला आप अपनाते हैं कि वहां की जनता बार बार आप ही को आशीर्वाद देती है, इन लोग के काम आ जाएगा आगे?
मैं भारत का संसद में ईमानदार एमपी है, ये दवा से कह सकता हूं मैं, ये मेरा परिचय है।
हम्म, ईमानदार एमपी हैं,
ईमानदार एमपी है। कोई एमपी का तनख्वाह से कोई घर बन सकता नहीं, वो अंडमान निकोबार विश्व एक है।
हम्म, तो अपने आप से ही अपने आप को आप सर्टिफिकेट दे रहे हैं ईमानदारी, तो दूसरे बताएंगे ना कि ये सबसे ज्यादा ईमानदार हैं।
अंडमान निकोबार किसी को पूछ लो आप, मोदी को पूछ लो, बोलेगा मिस्टर मोदी ईमानदार व्यक्ति है, लड़ने वाला है।
हाँ, इसी वजह से चार बार से आप जीत कर आ रहे हैं। अब ये बताइए, चारों तरफ से समुंदर से घिरा हुआ पूरा का पूरा अंडमान निकोबार इलाका है, वहां पर ऐसे कौन से कामकाज हैं जो अब आपकी ओर से करवाए जाएंगे? जीत का चौका लगाकर आप पहुंचे हैं संसद भवन।
एक तो बिजली का समस्या है, उसका कुछ प्रोग्राम्स बना था, फिर हम लोग सोलर में गया था, सक्सेसफुल नहीं हुआ।
हाँ,
बिजली का एक बड़ा काम है।
हम्म,
दूसरा काम है खास करके बिजली का बाद पीने का पानी का।
पीने का पानी, बिल्कुल बिल्कुल।
पानी तो बहुत है, बट पानी का संरक्षण का कमी कारण से धूप काल में पानी कम मिलते हैं।
हम्म
दूसरा टूरिज्म विकास और हो, खास करके जो प्राइवेट एयरलाइंस है, लूटता अंडमान निकोबार द्वीप समूह को।
हम्म हम्म
पोर्ट ब्लेयर दिल्ली का फ्लाइट लूटते हैं, डकैती करते हैं।
लूटते हैं वो लोग, तो क्यों नहीं पकड़ते हैं आप यहाँ पे मंत्री जी को?
अभी पकड़ेंगे, अभी पकड़ेंगे, इसलिए तो आया है, क्या बोला, इसलिए पकड़ेंगे।
हाँ,
जो ये, ये जो प्राइवेट प्लेयर्स है, पचास हजार साठ हजार फ्लाइट टिकट्स लेते हैं, इस पर कुछ ना कुछ तो होगा,
सस्ता कीजिए एयर टिकट। हम्म, ये तो बहुत जरूरी भी हो जाता है ना। वहां पर काला पानी के सजा पाए जो सेलुलर जेल है, वहां पर हजारों की तादाद में लोग जाते हैं, शाम को वहां पर शो होता है वो देखने के लिए।
जरूरी होगा। सही।
और समुद्र के बीच में बहुत सारी जो जहाजें चलती हैं उस पर भी लोग जाते हैं वहां पर पूरा फायदा उठाने के लिए, देखने के लिए, घूमने के लिए। तो इसके पहले आपने नहीं BJP से कहा कि ये ये काम कर दीजिए, दस साल से सरकार है BJP की।
देखिए पिछले बार तो congress था, वो तो कुछ किया नहीं, आया गया तनख्वाह लिया, टीएडीए लिया, एक पैसा का काम नहीं किया।
हाँ, हम्म
वो आदमी कोऑपरेटिव बैंक को लूट लिया था अंडमान निकोबार द्वीप समूह का। से केरला कोऑपरेटिव बैंक बैठ गया, तो अंडमान निकोबार कोऑपरेटिव बैंक कब खत्म हो जाएगा, कब सीबीआई में जाएगा, वो पिछला लास्ट सांसद जेल में ईडी में, वो जानता नहीं है।
हम्म तो इसके पहले भी तो आप तीन बार चुने गए थे ना।
इसलिए उसमें तो लड़ाई किया था, वो हरा हर बार फायदा।
हम्म, लेकिन फायदा नहीं मिला आपको।
हम लोग को असली बात है, कुछ कुछ समय तो काम किया था। अब ईडी का केस जबरदस्त चल रहा है।
हम्म,
पिछले सांसद congress पार्टी बहुत जल्द ईडी के जेल में जाएगा।
ये देखिए ईडी वाली बात, अंजना बहुत धन्यवाद आपका सांसद महोदय। ईडी वाली बात भी यहाँ पर आ गई है और अभी से ये बता रहे हैं कि जो उधर वाले सांसद हैं वो जेल जाएंगे, ईडी का केस चलेगा।
चलिए अब आपको लिए चलते हैं पंजाब, और पंजाब में श्री आनंदपुर साहिब सीट से मलविंदर काना जी हमारे साथ हैं। आप अपने बारे में बताइए, कैसे आपको जीत मिली, कैसा अनुभव है ये और क्या काम करेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो सभी को, सभी जो ऑनरेबल सांसद आए सभी को बधाई और सभी को शुभकामनाएं। मेरा नाम मलविंदर सिंह कंग है और श्री आनंदपुर साहब जो एक ऐतिहासिक सीट है, जहां साढ़े तीन सौ साल पहले गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने खालसा सजाया था और ये सिद्धांत दिया था, मानस की जात सब एक ही पहचान, वो इंसान की एक ही जात है, ऊंच नीच को खत्म किया था। मैं उस ऐतिहासिक सीट से फर्स्ट टाइम जीत के आया हूँ और इससे पहले मैं पंजाब यूनिवर्सिटी स्टूडेंट काउंसिल का प्रेसिडेंट रहा दो टाइम और विद्यार्थी पॉलिटिक्स से आया हूँ। तो अभी जो भगवंत मान जी की सरकार है पिछले तकरीबन ढाई साल से, तो तमाम उनकी उपलब्धियों को लेकर हम लोगों के पास गए थे और लोगों ने आशीर्वाद दिया है। तो काम तो बहुत सारे करने हैं वो तो हाँ।
हम्म। लेकिन ये कह रहे हैं कि देखिए अरविंद केजरीवाल जी को सुप्रीम कोर्ट से अंतरिम बेल मिली, वो बाहर आए प्रचार के लिए भी। पंजाब में तो तीन सीटें बढ़ी, लेकिन यहाँ दिल्ली में एक भी सीट नहीं जीत पाए, इसकी वजह क्या समझते हैं?
देखिए, ये तो अभी समीक्षा का विषय है, लेकिन डेफिनेटली
क्योंकि भारी तादाद में पंजाब के लोग दिल्ली में भी रहते हैं, एक बहुत बड़ा वोट।
नहीं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। जो अरविंद जी के खिलाफ जो पूरा मामला बना है वो पूरा वेंडेटा पॉलिटिक्स ही है, क्योंकि जो मेन एविडेंस हैं, चाहे राघव रेड्डी जी हों चाहे दूसरे हों, उनको दोनों को BJP ने एक से फंड लिया है, एक से एक को टिकट दी इनके फादर को, राघव रेड्डी जी के फादर को, तो वो तो वेंडेटा पॉलिटिक्स है। लेकिन पंजाब में हम क्या कारण रहे, सरकार ने बहुत अच्छा काम किया, भगवंत मान जी की लोकप्रियता बढ़ी है, बढ़ी है, वो 2022 से ज्यादा बढ़ी है।
ठीक, कंग साहब करेंगे क्या क्या? तीन काम जल्दी से गिना दीजिए।
देखिए, सबसे बड़ा तो इशू ये है कि हमारा बहुत सारा पैसा सेंटर सरकार ने रोक रखा है, आरडीएफ नेशनल हेल्थ मिशन का, पिछले तकरीबन डेढ़ साल से, वो रिलीज कराना है। मोहाली एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, वहां से ज्यादा से ज्यादा इंटरनेशनल फ्लाइट चले, क्योंकि पैसेंजर पंजाब के पास बहुत है, उनको दिल्ली आना पड़ता है। तीसरा जो मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी है श्री आनंदपुर साहब, वहां दो एरिया ऐसे, एक माहलपुर और एक बलाचौर, वहां स्पोर्ट्स का टैलेंट बहुत है। माहलपुर तो एक ऐसा कस्बा जहां एक टाइम इंडिया टीम, पूरी की फुटबॉल टीम एक ही कस्बे की थी, इंडिया वो इंडिया को रिप्रेजेंट कर रही थी। तो स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए काम करना है, मेडिकल एजुकेशन के लिए काम करना है, तो तमाम ये प्रायोरिटीज में रहेंगे।
भगवंत मान साहब खूब कविताएं और शेर सुनाते थे, तो आप कुछ याद कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं उनकी जगह? अब मतलब तो वो सीएम
नहीं, मान साहब का तो अपना तरीका है, चलो, लेकिन हमारे, हमने बहुत सारा काम करना वो करेंगे अभी। हाँ जी, thank you.
ठीक, धन्यवाद आपका सांसद जी।
हमारे साथ एक युवा चेहरा मौजूद है। अब जरा पंजाब से आ जाते हैं, सीधे बिहार चलते हैं। सबसे ज्यादा नजर बिहार पर टिकी हुई है, नीतीश कुमार को लेकर सबसे ज्यादा चर्चा है, लेकिन अगर शानदार प्रदर्शन किसी एक पार्टी की ओर से किया गया है वो है chirag paswan. सौ फीसदी जीत के साथ उनके पांचों सांसद अब संसद भवन में बैठेंगे। युवा युवा चेहरे हैं। मैं चाहूंगी सबसे पहले आप अपना इंट्रोडक्शन खुद ही दें, अपना परिचय दें। बत्तीस साल के आप हैं, पहली बार चुनाव लड़ा, जीते, महबूब अली कैसर वहां से चुने जाते रहते, तो बताइए किस आधार पर जनता ने चुना है आपको?
बहुत बहुत धन्यवाद मौका देने के लिए। मैं बिहार में माँ कात्यायनी की धरती और लोक जनशक्ति पार्टी के संस्थापक स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के गृह जिला खगड़िया से एक लाख इकसठ हजार के मत से जीतकर, मार्जिन से जीतकर यहाँ पर मुझे आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। इसके लिए मैं हमारे खगड़िया की तमाम जनता का और nda के तमाम कार्यकर्ताओं का, हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan जी का दिल से धन्यवाद देता हूं कि मुझे, मैं एक नॉन पॉलिटिकल फैमिली से आने वाला हूं, मेरे परिवार में कोई कभी किसी पार्टी का सदस्य भी नहीं रहा। 2014 में इंजीनियरिंग को कंप्लीट करने के बाद 15 से अपने ही कॉन्स्टिट्यूएंसी भागलपुर, जहां से मुझे राजनीतिक पहचान मिली, जहां से मैंने सबसे पहले वार्ड का इलेक्शन लड़कर 2017 में मैं वार्ड काउंसलर बना, फिर बतौर डिप्टी मेयर जो है 2017 से 22 तक बतौर डिप्टी मेयर रहा। chirag paswan जी ने मुझे 2020 में पहली मर्तबा विधानसभा का चुनाव भी लड़ाया।
उस समय तो बुरी हार हो गई थी आप लोगों की पार्टी की।
देखिए, जब राजनीति में आप रहते हैं, हाँ जी बिल्कुल, लेकिन हमारा प्रयास जो है वो हमेशा से, हमारे नेता का जो प्रयास रहा है वो बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट के, बिहार फर्स्ट और बिहारी फर्स्ट के विजन को लेकर वो हमेशा चलते रहे।
ए, एक सीट मिली थी।
तो स्वाभाविक है, ऐसे तो हमारे नेता की भी पार्टी एक सांसद की पार्टी थी और आज पांच सांसदों की पार्टी के साथ हैं।
अच्छा, ये बताइए सांसद जी कि आपके लिए कैसा ये अनुभव है सांसद बनना इतनी उम्र में, 31, अगर मैं सही हूँ, 31,
नहीं बिल्कुल,
बत्तीस।
32।
31, 32 यस।
ये चुन चुन कर जो ये शांभवी जी आपको सबको मतलब बहुत सीरियसली ले लिया एकदम चिराग जी ने, इस बार सब युवा चेहरे लाने हैं।
देखिए, हमारे, हमारे नेता की लोकप्रियता क्यों 100% स्ट्राइक रेट रहा हमारी पार्टी का, इसको समझने की जरूरत है। जहां पर बिहार में और अन्य राज्यों में भी कमोबेश देखा जाता है कि जो भी लीडर होते हैं वो जातिगत समीकरण को साधने की प्रयास, साधने का प्रयास करते हैं। वहीं हमारे नेता ने हमेशा से इस बात को कहा, जहां विपक्ष MY समीकरण की बात करता है, मुस्लिम और यादव समीकरण को साधने का प्रयास करता है, वहीं पर हमारे नेता भी MY समीकरण का मतलब महिला और युवा बताते हैं। और यही, यही कारण रहा कि हमारे पांच के पांच सांसद न केवल जीत कर आए हैं, एक बड़ी मार्जिन से जीत कर आए हैं।
अरे आप जहां जहां से जीते हैं वहां का अगर सारा जातीय समीकरण मैं बताने लगूं टाइम बहुत ज्यादा लग जाएगा। आप जरा ये बताइए, तीन वो काम क्या करने वाले हैं बतौर सांसद, और ये नीतीश कुमार पर भी आप लोगों की नजर होगी ना। आप चिराग जी को देखकर तो लग रहा है कि स्थिर हैं, लेकिन नीतीश बाबू को लेकर उधर, अ, त्यागी जी का बयान सामने आ गया है, केसी त्यागी कह रहे हैं कि विपक्ष वाले उनको प्रधानमंत्री बनाने का ऑफर दे रहे हैं।
नहीं, हमारे मुख्यमंत्री आदरणीय नीतीश कुमार जी पूरी मजबूती के साथ चुनाव के पहले से लेकर चुनाव के बाद तक पूरा nda गठबंधन इंटैक्ट होकर पूरी तरीके से बिहार में हम लोग चुनाव लड़े। और आपने कल खुद ही देखा कि जिस तरीके से माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि उनके अंदर तो खुद इतनी उत्सुकता है कि दो दिन के बाद क्यों प्रधानमंत्री आज ही क्यों नहीं शपथ ले ले, वो तो खुद इस बात के लिए प्रयासरत हैं। तो मुझे लगता है कि कहीं भी कोई भी मतभेद नहीं है, पूरी तरीके से nda इंटैक्ट है। हाँ, अब बात रही प्राथमिकताओं की, मेरे क्षेत्र के तीन काम जिसकी प्राथमिकताओं की बात आपने कही, तो जब मैं अपने क्षेत्र का पूरा पूरी तरीके से दौरा किया और कमोबेश जो मैं आपको बता सकता हूं कि मेरे क्षेत्र में सड़क की, सड़क जो है वो बहुत जगहों पर सड़क नहीं है और बल्कि सड़क बहुत खराब है। तो मुझे लगता है कि मेरी पहली प्राथमिकताओं में रहेगा कि खगड़िया लोकसभा क्षेत्र के अंदर जितनी भी सड़कें हैं उसका निर्माण हम लोग करा सके। और इस भीषण गर्मी में पूरे चुनाव प्रचार के दौरान ये हम लोगों ने देखा कि आगलगी की घटना, जिससे सैकड़ों परिवार जो है वहां पर आगलगी की घटना के शिकार हुए, कई बच्चों की मृत्यु हुई, कई परिवार जो है दुखद उनकी मृत्यु हुई। तो मुझे लगता है कि जो हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सोच है कि हर घर पक्का हो, तो जितने भी ऐसे कच्चे मकान हैं वो पांच साल के कार्यकाल में हम लोग उन तमाम मकानों को पक्का करेंगे। ये हमारी प्राथमिकताओं में दूसरे नंबर पर
बहुत अच्छा।
ठीक है, चलिए, बहुत धन्यवाद अंजना।
रहेगा। बहुत धन्यवाद।
हाँ, अब सर आप माइक संभालिए और अपने बारे में बताइए, क्या प्राथमिकताएं हैं, कैसा ये आपके लिए अनुभव है। सांसद जी, दो सांसद चूंकि थोड़ी जल्दबाजी में, इसके बाद मैं आपके पास भी आ रही हूँ सर, इनको निकलना है। बोले।
मेरा नाम विष्णु दयाल राम है, मैं भारतीय जनता पार्टी से हूँ और पलामू संसदीय क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करता हूँ। पलामू झारखंड में पड़ता है, आपको पता है।
जी
पलामू और गढ़वा ये दो जिला हैं जो पलामू संसदीय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं और ये दोनों जिला एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं।
हाँ। जी।
तो यहाँ की जो समस्याएं हैं वो सिंचाई से संबंधित समस्या है, पेयजल की समस्या है और रोजगार की समस्या है।
हम्म।
जहाँ तक सिंचाई की समस्या की बात है तो हमने अपने कार्यकाल में एक योजना पास कराई, सोन नदी से पानी को लिफ्ट करके पाइप के माध्यम से किसानों के खेतों में पानी पहुंचाने की। उस योजना पर 60-70 प्रतिशत तक काम हो चुका है और एक बार ये योजना धरातल पर उतर जाती है पूर्णतया तो निश्चित रूप से सिंचाई की समस्या किसानों की दूर होगी। इसी प्रकार से पलामू जिला के अंतर्गत सोन नदी, उत्तर कोयल नदी और गोरगा नदी से पानी को लिफ्ट करके जितने भी जलाशय हैं, आहर हैं, पोखर हैं, नहर, ये सबको पानी से भर दिया जाएगा, जब ताकि जब किसानों को पानी की आवश्यकता पड़े तो पर्याप्त मात्रा में ससमय पानी उनको उपलब्ध रहे। दूसरी समस्या जो है वहाँ की, वो पेयजल की समस्या है।
हम्म।
पेयजल की समस्या से निजात पाने के लिए अभी हम लोगों ने मेदिनीनगर जलापूर्ति योजना फेज टू की स्वीकृति दिलाई है और आ, मुझे उम्मीद है कि उस पर जल्द ही कार्य शुरू होगा।
दिल्ली के अलावा एक और राज्य जहां पर मुख्यमंत्री जी जेल में थे, अब उनकी जगह दूसरे मुख्यमंत्री, हालांकि दिल्ली वाले वही सीएम कंटिन्यू कर रहे हैं, तो आपको तो तीन सीट का नुकसान हो गया, उनको फायदा हो गया, तो क्या फायदा हुआ ये सब करके?
देखिए, हमारे पार्टी का ये सिद्धांत है कि हम न खाएंगे न खाने देंगे।
जी
हमारा जीरो टॉलरेंस का अगेंस्ट करप्शन सिद्धांत है। जो भी व्यक्ति गलत कार्य करेगा उसको उस गलत कार्य का खामियाजा देना पड़ेगा, चाहे वो कोई हो, मुख्यमंत्री हो या कोई भी हो। तो आप यदि गलती करते हैं तो उस आप खामियाजा देने के लिए तैयार रहिए।
हम्म।
हेमंत सोरेन जी ने जिस प्रकार से जमीन घोटाला में अपनी संलिप्तता दिखाई है, निश्चित रूप से उनके विरुद्ध साक्ष्य पर्याप्त हैं ईडी के पास और उन साक्ष्यों के आधार पर ही उनके विरुद्ध कार्रवाई की गई है। बालू माफिया, कोल माफिया सबको बढ़ावा देना और साथ साथ करप्शन में इंडल्ज करना निश्चित रूप से एक मुख्यमंत्री को शोभा नहीं देता है और मुख्यमंत्री जी को इसका हर्जाना देना पड़ रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद सांसद जी। आप एक और इनको सांसद जी को निकलना है तो माइक जल्दी से देते हैं, आप अपना परिचय देकर अपने बारे में बताएँ। जी सर, प्राथमिकता और काम।
सभी को बहुत बहुत नमस्कार। मैं हर्ष मल्होत्रा पूर्वी दिल्ली से पहली बार सांसद बन के आया हूं। हमारे क्षेत्र में आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने जो विकास के कार्य किए, विशेष तौर से अगर मैं कहूं सराय काले खां से जो एन एच ट्वेंटी फोर गाजीपुर तक जाता है, उसमें आठ विधानसभाएं पर असर पड़ता है। पहले 45 मिनट लगते थे, आज सात मिनट में वो एरिया कवर होता है। उससे कंजेशन खत्म होता है, उसके आसपास पार्किंग बनती है, उससे पोल्यूशन खत्म होता है। वहीं उसके साथ ही अक्षरधाम से देहरादून एक्सप्रेसवे बनने का काम शुरू है, जो कि चार छह महीने में समाप्त होगा। दिल्ली में उसका स्ट्रेच सात किलोमीटर का है। हमारी कंजेस्टेड एरिया गांधीनगर से होकर निकलता है, पोल्यूशन खत्म होगा, ट्रैफिक खत्म होगा, पार्किंग बनेगी। इसके अलावा एक बड़ी आईपी यूनिवर्सिटी आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में कड़कड़डूमा में बनकर तैयार हो गई, जनता को समर्पित हो गई। इंटरनेशनल स्टूडेंट्स वहां आते हैं। ये सब कामों को देखते हुए वहां पर जनता ने तीसरी बार लगातार आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी को दिया है।
लेकिन इसमें एक राइडर है और वो राइडर ये है कि आप सांसद का चेहरा बदल देते हैं। तो पांच साल ऐसा क्या कीजिएगा कि आपका टिकट अगली बार ना कटे? खाली मिनो, मनोज तिवारी एक बचे थे।
भारतीय जनता पार्टी विश्व का सबसे बड़ा राजनीतिक दल है। यहाँ पर शीर्ष नेतृत्व तय करता है कि संगठन का कार्यकर्ता आज सरकार में जाएगा या सरकार वाला व्यक्ति संगठन में आएगा, ये उनका निर्णय है। ये हमारे यहाँ अक्सर आपको देखने में मिलता है। पर मैं मानता हूं कि हमारे क्षेत्र में जो झुग्गी क्लस्टर्स हैं उसके लिए मेरा कमिटमेंट है और वो सौ दिन में हम प्रारंभ करेंगे। हमारे यहाँ पे कलंदर कॉलोनी और उसके आसपास की तीन झुग्गी बस्ती कॉलोनी है, चार हजार झुग्गी है वहां पर। अगले सौ दिन में वहां पर झुग्गी कॉलोनी की जगह पर फ्लैट बनना, उनका मकान बनना प्रारंभ होगा। प्रधानमंत्री जी की जो योजना है जहां झुग्गी वहां मकान के अंतर्गत एक लॉ कैंपस अपने यंगस्टर्स के लिए हम बनना प्रारंभ करेंगे। पार्किंग की समस्या है, एक पार्किंग को भी बनाना प्रारंभ करेंगे। ये प्राइमरीली आ, हमारी कमिटमेंट है जनता के साथ। यमुना जी की हालात अच्छे नहीं है, सब अच्छे से जानते हैं। इसकी ज़िम्मेदारी आम आदमी पार्टी की सरकार की जो दिल्ली में है उनकी है। उन्होंने तीन हज़ार करोड़ रुपए केंद्र की सरकार से लेने के बाद भी उसमें एक तिनका भी साफ़ नहीं किया है और वो पैसा भी भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ा है। मेरा प्रयास रहेगा कि हम यमुना जी की भी स्वच्छता की तरफ़ ध्यान देते हुए उसका इनिशिएटिव लें।
और उम्मीद हम करेंगे कि कम से कम आम आदमी पार्टी और BJP के बीच यमुना जी को लेकर जो पॉलिटिक्स चलती रहती है उस पर विराम लगे और यमुना जी स्वच्छ हो।
Thank you.
मैं सीधे रुख कर लेती हूँ ग्वालियर गुना पर, मध्य प्रदेश की सीट पर सबकी निगाह टिकी हुई थी। ग्वालियर के सांसद महोदय हमारे साथ है, अपना परिचय दें, कैसे जीते, क्या जीते, कौन सा मुद्दा रहा और बड़ा कमाल कर दिया मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के लिए वहाँ की जनता ने।
मैं भारत सिंह कुशवाहा ऐसे क्षेत्र से आता हूँ कि जहाँ से श्रद्धेय राजमाता सिंधिया जी भी सांसद रही ग्वालियर से, श्रद्धेय पंडित अटल बिहारी वाजपेयी जी भी ग्वालियर से सांसद रहे और भारत सरकार के पूर्व कृषि मंत्री आदरणीय नरेंद्र सिंह तोमर जी भी वहाँ से सांसद रहे और ग्वालियर तानसेन जी की जन्मभूमि है। ग्वालियर जिला एक ऐसा जिला है, अंतर्राष्ट्रीय पहचान ग्वालियर रखता है।
बिल्कुल।
वहाँ से मुझे सांसद बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है।
तीन बड़े काम क्या करवाने जा रहे हैं आप सांसद बनने के बाद ग्वालियर?
निश्चित रूप से पहली प्राथमिकता मेरी ये रहेगी कि जो काम हमारी सरकार के, हमारे पूर्व के सांसद जी के जो काम अधूरे हैं, उन कामों को प्राथमिकता पर पूरा कराना और साथ ही साथ ग्वालियर महानगर के लिए स्थायी पेयजल की व्यवस्था का समाधान करना, चंबल से पानी ग्वालियर लाना मेरी पहली प्राथमिकता में रहेगा। और रोड की कनेक्टिविटी के मामले में हम आगरा को सीधा ग्वालियर से जोड़ेंगे। तीसरा, कृषि आधारित छोटे-छोटे उद्योग स्थापित कराने का पूरा प्रयास करेंगे, जिससे हमारे किसान परिवार के युवाओं को भी ठीक प्रकार से रोजगार मिल सके और उनकी एक आय भी दुगनी हो सके, इसके लिए प्रयास करेंगे।
ठीक है, ये बड़ी बातें आपकी ओर से गिराई जा रही हैं जो कामकाज आप करेंगे। अब मैं आ जाती हूँ, आपने कहा कि माननीय अटल बिहारी वाजपेयी भी उस क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते रहे और अभी जो BJP की हालत है, हालाँकि मध्य प्रदेश में आप लोगों ने कमाल कर दिया, लेकिन दिल्ली की गद्दी में 240 के आसपास रुक गई और फिर nda के सहारे अपनी सरकार पांच साल चलानी होगी। अटल जी की वो कविता है कि बाधाएँ आती हैं आए घिरे प्रलय की घोर घटाएँ, कदम मिलाकर चलना होगा, उसकी आखिरी लाइन में बता दूँ तो कदम मिलाकर nda के साथ चलने के लिए क्या है तैयारी भारतीय जनता पार्टी के सांसदों की?
निश्चित रूप से मुझे प्रसन्नता है इस बात की, जिस तरह से nda का गठबंधन है, वो आज का गठबंधन नहीं है, बहुत पहले से हमारे दल जो साथी रहे निश्चित रूप से गठबंधन और पार्टनरशिप जहाँ होती है तहाँ विचारों का तालमेल आदान प्रदान ठीक होता है। तो हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी जिस तरह से देश को आगे ले जाने का काम कर रहे हैं, प्रगति की ओर, तरक्की की ओर, हमारे nda के साथी सभी पूर्ण सहयोग देकर उनके साथ में और हमेशा मैं ऐसा कह सकता हूं कि प्रधानमंत्री जी ने जब देश का दिल काम से जीता है तो nda के साथियों का भी दिल उन्होंने जीता है और निश्चित रूप से ये सरकार बहुत मजबूत सरकार रहेगी और देश को इस पांच साल में एक नई और पहचान मिलेगी।
मजबूती बता रहे हैं, मध्य प्रदेश की तरफ मजबूती रहेगी क्या दिल्ली में?
राष्ट्रवाद से लेकर हिंदुत्व की प्रयोगशाला अगर उत्तर प्रदेश है तो मध्य प्रदेश उसका बहुत बड़ा गवाह है। और ये माना जा रहा है कि जो दलित, अ, आरक्षण के मुद्दे पर यूपी में छिटके वो यहाँ पर टिके रहे और शायद इसीलिए, हालाँकि अभी एनालिसिस जीत का होना है। बहुत धन्यवाद सांसद जी आपका, बहुत धन्यवाद।
Thank you.
लेकिन अब और एक ऐसे राज्य में जाते हैं जहाँ पर क्लीन स्वीप उत्तराखंड में किया है। तीसरी बार के सांसद अजय टामरा जी हमारे साथ हैं अल्मोड़ा से। उत्तराखंड वाले झोली भरते हैं पीएम की हमेशा, वजह और आपके तीन काम क्या करेंगे?
जी बहुत धन्यवाद। आपके माध्यम से सभी आपके इस कार्यशाला में सभी सांसदों का बहुत अभिनंदन है और आपके माध्यम से देख रहे सभी दर्शकों का भी बहुत धन्यवाद। मेरा संसदीय क्षेत्र, मैं अल्मोड़ा से हूँ, अजय टमटा। मेरे संसदीय क्षेत्र में चार जिले हैं, चौदह विधानसभाएँ हैं, नेपाल और भारत, चाइना, चौदह विधानसभाएँ हैं, पूरा हिल कॉन्स्टिट्यूंसी है और नेपाल, चाइना, तिब्बत का बॉर्डर एरिया है।
चौदह विधानसभा है।
आ, मेरी लोकसभा क्षेत्र चूँकि लगातार मैं चौथी बार चुनाव लड़ा हूँ, तीन बार लगातार जीत के माननीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में आया हूँ।
अच्छा, क्या करते हैं आप लोग ऐसा कि तीसरी बार टिकट मिल जाता है? BJP में कई लोगों का टिकट कटता है आजकल।
<laughs> चूँकि ये सब अपने साथी हैं, संसद में पाँच साल साथी रहेंगे और हम, हम इन सब के साथ शेयर करेंगे कैसे आगे आप अपने कार्यों को बढ़ाएँ।
कुछ अलग जो करते हो बाकियों को टिप्स दीजिए ताकि उनको। अच्छा, अभी नहीं बताएँगे सांसद जी।
नहीं नहीं, अब क्योंकि आपके इस समय में उपयोग नहीं हो पाएगा, वो बाद में बताएँगे, बैठने वाले हैं।
ठीक ठीक।
मगर मेरा जो संसदीय क्षेत्र आप सबके भी ध्यान में, क्योंकि मैं उत्तराखंड राज्य से हूं, तो उत्तराखंड राज्य को अटल बिहारी भारतीय जनता पार्टी के मार्गदर्शन में मिला है और पूरे का पूरा हिल एरिया का ये राज्य है और मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी हंड्रेड परसेंट हिल है। और चूंकि माननीय प्रधानमंत्री जी का प्यार और उनके द्वारा दिए गए विकास कार्य, मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में एक ही दिन में चार कार्यक्रम माननीय प्रधानमंत्री जी ने किए। आपके ध्यान में होगा कि आदि कैलाश, जो कैलाश मानसरोवर जाने के लिए हमको बाहर जाना पड़ता था, आदि कैलाश जो नया डेस्टिनेशन है, बहुत पुरानी हम लोग की मान्यता है, वहाँ तक सड़क पहुँचाना, जौलिंगकोंग तक माननीय प्रधानमंत्री जी का स्वयं आगमन होना, अंतिम गाँव गुंजी तक भी गाड़ी का पहुँचना, भारत के लिपुलेख दर्रे तक जहाँ से फिर हमको तकलाकोट जाना पड़ेगा चाइना में, वहाँ तक रोड का नेटवर्क पहुंचाना, ऑल वेदर रोड की कनेक्टिविटी करना, चार धाम की रोडों का हमने जिस प्रकार से प्रधानमंत्री जी ने इंटरेस्ट देकर के काम किया है, आप सबके लिए भी जो देवभूमि है, पूरे देश दुनिया के लोग आते हैं केदारनाथ, बद्रीनाथ, वैसे आज आदि कैलाश भी आ रहे हैं। मैं आपको भी अभिनंदन करता हूं कि आप भी आदि कैलाश जागेश्वर धाम आइए।
और बहुत आपको अच्छा भी लगेगा। और
गढ़वाल जाकर मैंने बलूनी जी का पूरा क्षेत्र कवर किया था, उनकी भी सीट बहुत लंबी चौड़ी है, मतलब केदारनाथ से लेकर नीचे तक क्रम।
जी जी हाँ जी हाँ बहुत बढ़िया। मेरी भी कॉन्स्टिट्यूंसी आप आइए, मेरी भी बहुत बड़ी है।
हाँ,
हमारे यहाँ पाँच लोकसभा क्षेत्र हैं, सभी लोग
अच्छा, पहाड़ी इलाकों में तो लेकिन कैंपेनिंग में और मुश्किल होती होगी आपको, बाकी जगह तो फिर भी गाड़ी थोड़ी भगा देंगे।
<laughs> तो इसलिए कभी मैं कहता हूँ कि कभी-कभी हम पहाड़ की दूसरे क्षेत्रों में जाते हैं तो हमको लगता है कि ये तो बहुत आसान लोकसभा क्षेत्र है।
जी,
अगर हमारे लोकसभा क्षेत्र में अगर आदमी घूमे तो बहुत सारी कठिनाइयाँ। मैं आपके इस पॉइंट पर आता हूँ जो आप बता रहे हैं कि कैसे आप काम कर रहे हैं।
हाँ
तो हमने अपना ये किया है कि पूरा ऑल वेदर का नेटवर्क दिया है।
ठीक है।
पिछले दस सालों के अंदर पहली बार संसदीय क्षेत्र को हमने रेल नेटवर्क से जोड़ा है, पहली बार एयर कनेक्टिविटी से जोड़ा है। पिथौरागढ़ जो अंतिम जिला है उस जिले तक हमने रनवे को बनाया है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की क्लियरेंस कराई, हमने उसमें प्लेन चलाना प्रारंभ किया। अब दिल्ली से भी हम जल्दी से जल्दी प्लेन चलाने का विचार कर रहे हैं। हम A T R forty two चलाएंगे आप सबके लिए, क्योंकि मुझे रिवर्स पलायन की तरफ जाना है, क्योंकि हमारे पहाड़ खाली हो रहे हैं। आप देखते भी हैं कि बहुत सारे लोग बहुत बहुत नहीं, अभी हमारा बहुत अभी अब इस बीच इस बीच हमने जो एयर कनेक्टिविटी की है, रोड की अच्छी चौड़ाकरण किया है, और आने वाले समय में मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि हमारी जितनी भी स्टेट सेक्टर की रोडें हैं और जितनी भी हमारी एनएच की रोड हैं, उनको हमको सबको डबल लेन करना है और रेल नेटवर्क को अंदर तक ले जाना है।
घोस्ट विलेजेस हैं वहां पर, ऐसे गांव जो कि बिल्कुल सन्नाटा है, लोग छोड़ के चले गए, वो बड़ा इशू है वहां। हम्म,
I mean hill area के अंदर, यानी कि बागेश्वर तक कनेक्ट करना है, रामनगर चौखुटिया गैरसैंण जो हमारी राजधानी है उसको कनेक्ट करना है, गढ़वाल के जो हमारा टूरिज्म सेक्टर है उसको कुमाऊं के मानसखंड से जोड़ना है।
हाँ, हाँ, हाँ।
उसके लिए हम लोग सब मुख्यमंत्री जी, हम लोग माननीय प्रधानमंत्री जी स्वयं इस पर चर्चा कर रहे हैं कि आने वाले समय के अंदर अल्मोड़ा संसदीय क्षेत्र, पिथौरागढ़, बागेश्वर, चंपावत चारों जिले पूरे देश भर के लिए, सबके लिए टूरिज्म के लिए बहुत अच्छे हो, आपके लिए इजी अप्रोच हो, और आप लोग आए, देवभूमि में आइए, सुंदर आनंद लीजिए, भगवान के दर्शन कीजिए और आप अपना आप सबका भविष्य बनाइए।
देवभूमि अनूठी जगह है क्योंकि वहां पर आप आनंद कर सकते हैं दर्शन का भी, और
और थोड़ी सी व्यवस्था,
दर्शन
उसके साथ वाटर स्पोर्ट्स को भी कई जगहों पे बहुत प्रमोट किया जा रहा है, तो उस पर ध्यान, पर्यटन।
हाँ, लेकिन हाल ही में हमने देखा है अभी जो लोग दर्शन करने के लिए जा रहे हैं कितनी लंबी लंबी कतारें गाड़ियों के, उसको भी दुरुस्त किए जाने का काम उम्मीद है सांसद महोदय आगे करेंगे। अब मैं बहुत धन्यवाद आपका aaj tak के इस मंच पर आकर अपनी बातें करने के लिए।
जी, धन्यवाद, धन्यवाद जी।
अब मैं जरा उदयपुर आ जाती हूँ, चूंकि राजस्थान को लेकर बड़ी चर्चा हो रही है, तो जरा बताइए कांटे की टक्कर में आपकी सीट निकल गई, अपना परिचय दें, बताएं किन आधार पर जीते और तीन बड़े काम सांसद महोदय अपने क्षेत्र के लिए क्या करने जा रहे हैं।
जी प्रणाम, aaj tak को बहुत बहुत धन्यवाद। मेवाड़ क्योंकि भारत की जो मूल संस्कृति है और जो संघर्ष है उसका विगत डेढ़ हजार साल से एक अस्मिता का प्रश्न रहा है और प्रेरणा का स्थान भी रहा है। तो प्रातः स्मरणीय महाराणा प्रताप को नमन करते हुए वहाँ के आदिदेव एकलिंग बाबा को नमन करते हुए हम जब मैदान में गए तो पूरी तरह से पूरे क्षेत्र में जो आठ विधानसभा क्षेत्र हैं सभी जगह से जनता का भरपूर आशीर्वाद मिला। और वो इसलिए आशीर्वाद मिला कि यशस्वी प्रधानमंत्री जी के जो दस वर्ष की उपलब्धियां थी और जो आगे की योजनाएं हैं अभी तक की उपलब्धियों के साथ साथ में, तो जनता ने ये स्वीकार किया कि आगामी जो विकसित भारत दो का सपना है तो मेवाड़ के जितने प्रश्न हैं, चाहे वो रोजगार को लेकर हो, घर घर पानी पहुंचाने की योजना हो और जो बरसात का पानी बहकर समुद्र में चला जाता है उसको रोकने की योजना हो, या पर्यटन को लेकर योजना हो और खनिजों के अजायबघर के रूप में भी उदयपुर को माना जाता है, तो उसका भी समाधान कैसे स्वरोजगार के साथ में जोड़ें, कैसे कौशल विकास को लेकर अधिक से अधिक स्थानीय स्तर पर रोजगार पैदा करें, ये सारे मुद्दे जब जनता के बीच में रखे।
मैं चाहूंगी सांसद जी अपने बारे में भी थोड़ा दर्शकों को बताया, आपके इलाके के जो लोग आपके बारे में और ज्यादा जानकारी लेना चाहते हैं, कैसे लड़े, किन मुद्दों पर लड़े, क्या पढ़ाई लिखाई की, क्या थोड़ा अपने बारे में बताइए आप।
जी जी, डॉक्टर मन्नालाल रावत और मैं मूलतः एक सामाजिक कार्यकर्ता हूँ। राजकीय सेवा में सत्ताईस साल का अनुभव था, लेकिन सामाजिक मुद्दों को लेकर, जनजातीय मुद्दों को लेकर और क्षेत्र की समस्याओं के अच्छे से समाधान हो जाए उसको लेकर हम लोग काम कर रहे थे सामाजिक स्तर पर, और युवाओं को जोड़ने को लेकर काम करते, प्रतिभाओं को जोड़ने का काम कर रहे थे, और वहां की संस्कृति में सबसे बड़ी जो ताकत है वो सामाजिक समरसता है, उसको लेकर जब काम कर रहे थे तो एक सहज, सहज रूप से आगे बढ़ते चले गए। और जिस प्रकार से केंद्रीय नेतृत्व ने, राज्य के नेतृत्व ने और भारतीय जनता पार्टी ने एक मंच दिया है, जो अवसर दिया, उसको लेकर हम आगे बढ़े और दो लाख इकसठ हजार के अंतराल से हम congress से जीते हैं और भारतीय जनता पार्टी को पूरा आशीर्वाद मिला है, तो इस बात को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं।
हम्म, यहाँ पर मैं चाहूंगी कि वहां पर क्या कमाल आप लोगों की ओर से किया गया। हमने देखा विधानसभा भी BJP जीत कराई और उसके बाद इतने बड़े बड़े मार्जिन से आप लोग भी जीते, लेकिन कई ऐसी सीटें रही जो बड़ी मुश्किल से निकल पाई हैं और कई तो फंस गई। उसके पीछे की बड़ी वजह क्या समझ में आई?
आज जनता ने ये तो देखा कि एक ऐसा नेतृत्व है राष्ट्र में जिनका जिनका अपने पास एक विजन है और इस विजन को लेकर हम सभी आगे बढ़ सकते हैं। तो इस विजन के तो साथ तो मेवाड़ के मेवाड़ की जनता थी। आप देखेंगे मेवाड़ में चित्तौड़, भीलवाड़ा, राजसमंद, उदयपुर, यहाँ तक कि जालोर, सिरोही, अब काफी अच्छा परिणाम रहा, पाली भी हमारे साथ रहा, तो काफी ठीक रहा। क्षेत्र की सिर्फ बातें जो थी वो उसका समाधान नजर आता है, इस बात को लेकर आया। और ये भी नजर आया कि विकसित भारत दो में विकसित मेवाड़ वागड़ जो क्षेत्र कहते हैं उसके भी समस्याओं को समाधान के सूत्र सारे हैं। इस बात को जब हमने जनता के बीच में रखा, चाहे महिलाएं हो, चाहे युवा हो, चाहे किसान भाई हो, चाहे गरीब हो, गांव हो, शहर हो, सभी के बीच में रखा तो लगा कि हाँ, जब क्षेत्र की समस्याओं का समाधान एक नेतृत्व दे रहा है, मजबूत नेतृत्व है, तो सभी जुड़ते हुए आगे चल, बढ़ते चले गए।
सही, तो अब पूरा जोश आई है आपका। बिल्कुल
बिल्कुल पूरी तरह से जोश में है और क्षेत्र की जो समस्या है उनको लेकर, चाहे पानी की समस्या हो, चाहे टूरिज्म को लेकर हो, चाहे कौशल विकास की हो, चाहे अनुसूचित क्षेत्र में जो जनजातियों की बड़ी समस्या है, फॉरेस्ट राइट एक्ट की समस्या हो गई, कैसे उनको जोड़कर गांव को ताकत दें, लाइवलीहुड को कैसे जोड़ें, ये सारी बातें जब रखी हैं, वो सारे सूत्र हैं, आगे के कालखंड में आगे बढ़ाएंगे।
हाँ।
ठीक है, अब यहाँ से सीधे अपने दर्शकों को लिए धन्यवाद आपका सांसद महोदय
धन्यवाद आपका।
Thank you, thank you.
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। अब ऐसे राज्य में जाते हैं जहां पर शिंदे साहब, आपने सुना होगा, लंबी कविता उन्होंने प्रधानमंत्री के लिए पढ़ी है। तो शिंदे साहब की ही पार्टी से हमारे साथ नरेश जी जुड़ रहे हैं, जो कि ठाणे से इस बार सांसद चुने गए हैं। और नरेश जी, इससे पहले कि आप बाकी बातें बताइए, पहली बात बताइए, हमने सुना है दो दो कैबिनेट मंत्री पद मांग रहे हैं, शिंदे साहब क्या मांग रहे हैं ये बताइए।
नहीं देखो, हम लोग नरेंद्र जी मोदी के साथ आए हैं, कुछ मंत्री पद पाने के लिए नहीं आए हैं। जो शिवसेना प्रमुख हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे जी का जो विचार था हिंदुत्व का, उसीलिए हम उनके साथ आए, मंत्री पद के लिए नहीं आए हैं। और ये जो बातें चल रही, ये मांग रहे वो मांग रहे, वो कुछ भी नहीं है। मोदी जी की हैट्रिक, यही हमारा मिशन था और इसीलिए हम उनके साथ आए। ये मीडिया में जब ये मांगो वो मांगो, वैसा कुछ भी नहीं है।
हम्म, लेकिन देखिए, फैमिली पॉलिटिक्स में ये हमने चुनाव दर चुनाव देखा है। अगर आप चंद्रबाबू नायडू को छोड़ दें तो ज्यादातर जो फैमिली लेड पॉलिटिक्स है उसमें जनता विरासत बेटे को ही सौंप देती है। क्या आपको लगता है यहाँ पर भी वही हुआ, क्योंकि आपसे ज्यादा उनकी सीटें आई हैं उद्धव साहब की?
नहीं नहीं, देखो स्ट्राइक रेट अगर आप देखेंगे, हमने पंद्रह सीट लड़ाई थी, हमारी सात सीट आई, उन्होंने तेईस सीट लड़ाई और उनकी नौ सीट आई। तो स्ट्राइक रेट हमारा अच्छा है और उन्होंने की जो सीट आई है उसके पीछे एक रीजन है, लोगों को गुमराह किया है, एक धार्मिक तेड़ निर्माण करने का वातावरण वहां बम्बई में और महाराष्ट्र में किया था। संविधान खतरे में है, उसी तरह की बातें की, की थी, वो नैरेटिव सेट करने का कोशिश की, उनमें वो सक्सेस हो गए। लेकिन मैं आज ही आपके चैनल में बता रहा हूँ, जो नौ, नौ सीट उनकी आई है उसमें के दो सांसदों ने ये दो दिन में माननीय मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे साहब से का साथ कांटेक्ट किया और वो हमारे यहाँ आना चाहते हैं।
महाराष्ट्र की जनता पहले भी कंफ्यूज थी, अब भी कंफ्यूज है। मैं बताती हूँ क्यों कंफ्यूज है। पहले समझ नहीं आ रहा था कि दो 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 पार्टियां, शिवसेना की भी एनसीपी की भी, अब कंफ्यूज है कि बाला साहब की विरासत मिली किसको, सीट उनकी ज्यादा, स्ट्राइक रेट आप गिना रहे हैं, तो कौन बना असली वारिस बाला साहब?
देखो, आप वोट देखेंगे तो हमको ज्यादा मिले हैं और शिवसेना का जो बाला साहब का हिंदुत्व का जो विचार था, देखो बाला साहब का एक ही कहना था, अगर मुझे congress के साथ जाना पड़े पड़ेगा तो मैं मेरा पार्टी बंद करूंगा। हम लोगों ने विधानसभा में BJP के साथ युति की और विधानसभा चुन के आने के बाद अपनों को मुख्यमंत्री मिलना चाहिए, उसकी कुर्सी मिलना चाहिए, इसलिए congress के साथ चले गए। ये राजनीति नहीं होती ना।
पर वो तो जश्न मना रहे हैं सर, और कह रहे हैं कि अजित पवार के कुछ विधायक अभी से ही जुड़े हुए हैं, उधर शरद पवार से बातचीत कर रहे हैं, कहीं शिंदे साहब की सरकार को ना दिक्कत ना है।
ये देखो, जो बाला साहब का जो विचार था, सिर्फ बच्चा हो, होके नहीं चलने वाला, विचार विचार आगे बढ़ाना चाहिए।
हम्म हम्म
उन, उनका हिंदुत्व का विचार उन्होंने छोड़ दिया। आपको मालूम नहीं, महाराष्ट्र में मस्जिदों में, प्रार्थना स्थलों में मुल्ला मौलवियों को लाखों रुपए देके इस्लाम खतरे में इसी तरह का प्रचार किया गया और इसीलिए आप वोट मशाल को दो, उद्धव ठाकरे को दो, इसी तरह का प्रचार हुआ। लोग बस भर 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 के वोटिंग के लिए जा रहे थे, झुंड से लोग जा रहे थे। इसी तरह का वातावरण ये मुंबई महाराष्ट्र में किया गया। बहुत कम वोटों से हमारे दो तीन सीट गिर गई है। सिर्फ वातावरण बिगड़ने का काम उन्होंने किया है।
हम्म, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। देखिए बहुत दिलचस्प सीट थी और आ, कल्याण वाली सीट पर जो रिजल्ट है, एकनाथ शिंदे के बेटे ही वहां लड़ते हैं, तो ये आप, आपको क्या लग रहा है, मतलब फैमिली पॉलिटिक्स आप कहते हैं उधर फैमिली पॉलिटिक्स और उनके बेटे को टिकट दे देते हैं, शिंदे साहब
नहीं नहीं नहीं, देखो तीसरी बार, तीसरी बार,
मंत्री बनेंगे कि नहीं बनेंगे?
के
तीसरी बार, तीसरी बार श्रीकांत शिंदे वहां चुन के आए, तीसरी
हाँ हाँ,
कैबिनेट मंत्री हैं अगले।
बार। ये देखो हमारी तो मांग है, उन्हें देना चाहिए। तीसरी बार चुन के आई है।
हाँ देखिए अभी कह रहे थे हम मंत्री के लेने आए, वहां सांसद जी।
अरे तीसरी बार नहीं नहीं, ये देखो हमारे पार्टी को अगर मंत्री पद मिलेगा तो हम लोग बोलेंगे हमारे नेता को तो तीसरी बार चुन के आए,
हाँ हम्म,
अब
श्रीकांत जी का नाम आते ही इनका मन डोल गया।
तीसरी बार, तीसरी बार लाखों वोटों से चुन के आए। मैं भी खुद दस साल उद्धव ठाकरे गुट का जो खासदार था उसको साढ़े सात लाख वोटों से गिरा, गिरा के आया हूं।
हम्म,
तो बाला साहेब जी की शिवसेना किसके साथ है वो प्रूव किया है। श्रीकांत शिंदे वो भी दो लाख का गैप लेके, दो लाख का डिफरेंस लेके मार्जिन से चुन के आया है।
मार्जिन से, मार्जिन से, ठीक,
तो शिवसैनिक हमारे साथ में, इसीलिए हम लोग इतने वोटों से चुन के आए।
हाँ ठीक है, चलिए बहुत धन्यवाद आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका सांसद जी।
अब देखना दिलचस्प रहेगा, मुख्यमंत्री की कुर्सी भी महाराष्ट्र में इन लोगों ने संभाल के रखी हुई है, अब यहाँ पे कैबिनेट मंत्रालय भी चाहिए, तो BJP क्या ऐसा करेगी देखना होगा। लेकिन हमारे साथ हजारीबाग के सांसद आ गए हैं और आपको बता दें यशवंत सिन्हा की ये सीट रही है उनका गढ़, उसके बाद उनके बेटे यश, यशवंत सिन्हा, उसके बाद उनके बेटे चुनकर आते रहे, लेकिन इस बार उनका टिकट काटकर आपको मैदान में उतार दिया गया। तो मैं चाहूंगी सबसे पहले अपने बारे में आप परिचय दें, किस तरह से हराए अपने प्रतिद्वंदी उम्मीदवार को, और फिर अगला तीन बड़ा मुद्दा क्या रहने वाला है जिसको आप अपने एजेंडे के तहत आगे बढ़ाने वाले हैं।
कि माँ छिन्नमस्तिके की धरती, माँ भद्रकाली की धरती, हजारीबाग संसदीय क्षेत्र से मैं अभी निर्वाचित हुआ हूँ। मेरा नाम मनीष जायसवाल है। मैं 2014 से दो टर्म का विधायक हूँ भारतीय जनता पार्टी का हजारीबाग सदर से। और इस बार वहाँ की जनता ने, वहाँ की देवतुल जनता ने मुझे अपना पूरा पूरा आशीर्वाद दो लाख सतहत्तर हजार के लगभग मतों से, किसे अधिक मतों से मुझे जिताया है। और हम लोग का एजेंडा हमेशा से विकास रहा है। मैंने अपने 78 दिन के कैंपेन में लगभग 1200 से प्लस गांव में मैं जा करके हम लोगों ने तीन चार मुद्दे आइडेंटिफाई किए हैं जिसकी सबसे ज्यादा तकलीफ हजारीबाग में है।
हजारीबाग का सबसे बड़ा समस्या अभी विस्थापन का है। 1950 और 60 के दशक में जो डैम्स बने वहां पे, तिलैया डैम हो, कोनार डैम हो, पतरातू का डैम हो, इसके विस्थापन को भी आज तक जो है वो जगह नहीं मिला है और विस्थापित जो है आज भी परेशान है। पहला तो ये मुद्दा है। दूसरा, सरकारों को ये समझने की जरूरत है कि विस्थापित होने का ये मतलब नहीं है कि आप पैसा दे दीजिए और जमीन ले लीजिए। ये जो सेंटिमेंट्स है कि मैं वहां पे पैदा हुआ, मैं वहां पे खेला, मेरी शादी वहां हुई, मेरे बच्चे हुए, मेरे परिवार की अर्थी वहां से उठी, इन सब सेंटिमेंट्स को भी अगर हम डिस्टर्ब कर रहे हैं तो कम से कम जो विस्थापन हो उसके पहले पुनर्स्थापन करने की जरूरत है। आज हजारीबाग में सीसीएल के माइंस हो, एनटीपीसी के माइंस हो, टाटा स्टील की माइंस हो, ये जो डैम्स की बात हम लोगों ने कही, इन सब चीजों को लेकर के एक बहुत बड़ा दर्द विस्थापितों का वहां पर है और इस पर सबसे ज्यादा काम करना।
BJP का गढ़ रहा है, वहां से जयंत सिन्हा, यशवंत सिन्हा सब लोग आते रहे हैं और अब आप गिना रहे हैं विस्थापन कितना बड़ा मुद्दा है, तो इसके पहले के सांसदों ने कुछ किया नहीं किया हजारीबाग के लिए?
देखिए, ये मैं कमेंट नहीं करूंगा, लेकिन मैं इतना जरूर कहना चाहूंगा कि आज के दिन में विस्थापन का दर्द वहां पे बहुत अधिक है और आप किसी भी क्षेत्र में वहां पे पांच विधानसभा सेगमेंट है, आप कहीं भी जाइए तो विस्थापितों की आवाज आपको हर जगह सुनाई पड़ेगी।
हाँ।
तो वो पहला मुद्दा है जिस पर मैं काम करना चाहूंगा। दूसरा, हमारे क्षेत्र में पैसेंजर ट्रेनों की जो आवागमन है वो काफी कम है, चाहे आप बड़का काना लें, पतरातू लें, रामगढ़ लें, हजारीबाग लें, बरही लें, तो यहाँ पर पैसेंजर ट्रेन काफी कम चलती हैं। तो इनको, इसके नेटवर्क को बढ़ाने जाने की जरूरत है। आ, सड़क का नेटवर्क, स्पेशली अगर हम लोग प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को देखें और उसके द्वारा निर्मित जो सड़कें हैं उसकी स्थिति बहुत खराब है, उस पर एक बार जो है हम लोगों को काम करने की जरूरत है। और चौथा,
ठीक है, इतने सारे कामकाज आप गिना रहे हैं, इससे लग रहा है कि भैया पूर्ववर्ती सांसदों ने आपके किया क्या है फिर वहां पर। अब जरा जल्दी से ये बताइए, कौन सा जादू था आपके अंदर कि जयंत सिन्हा जैसे नेता को टिकट काटकर आपको पार्टी ने टिकट पकड़ा दिया? उनके वोट नहीं डालने को लेकर भी बड़े सारे सवाल आप लोगों की ओर से खड़े किए गए थे।
देखिए देखिए मैं समाज सेवा में रहा हूं और कोविड काल से लेकर के मैं 10 साल का विधायक हूं और समाज सेवा के लिए ही जाना जाता हूं। अपने क्षेत्र में सामाजिक गतिविधियों में बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेता हूं। अपने जो हमारा विधानसभा क्षेत्र था उस विधानसभा के तमाम बहनों को अपनी ओर से मैं लहंगा उपलब्ध कराता था उनकी शादियों में, ताकि उनका सम्मान रह सके। तो मैं समाज सेवा के लिए जाना जाता था और पार्टी ने मुझे, आप भारतीय जनता पार्टी के नेटवर्क को जानती हैं कि जो पार्टी प्रत्याशी का जो चयन होता है तो उसमें जो पैरामीटर्स हैं वो बड़े स्ट्रिक्ट हैं, बड़े स्ट्रिंजेंट हैं। तो पार्टी ने मुझे लोकेट किया मुझे मुझ पर आस्था जताई और हजारीबाग के देवतुल जनता ने मुझे जिताया। अब मेरा कर्तव्य है कि मैं उनके मान को, सम्मान को बढ़ाऊं और जैसा कल माननीय प्रधानमंत्री जी ने कल कहा कि जहां कम होगा वहां हम होंगे, ये बात मैं अपने लोकसभा क्षेत्र में भी चरितार्थ करूंगा।
तो अंजना, जहां कम वहां हम। अब पीएम मोदी की बातों को लेकर सांसद जी आगे बढ़ेंगे।
चलिए अब आपको यहाँ से सीधे लिए चलते हैं गुजरात, और गुजरात जहां पर लगातार क्लीन स्वीप, लेकिन एक सीट इस बार हाथ से BJP के फिसल गई है।
बहुत धन्यवाद।
हमारे साथ पटेल साहब जुड़े जिन्होंने अमित चावड़ा को वहां से हराया है।
जी नमस्ते।
इस बात का उनको दूसरे बार के वो सांसद हैं आणंद सीट से, और उन्होंने congress के एक बड़े नेता को हराया, पूर्व वो अध्यक्ष वहां के प्रदेश अध्यक्ष है। लेकिन देखिए कहते हैं ना, वो पीएम हमेशा कहते हैं कि फुल मार्क्स आता है जिस बच्चे से, उसको अगर दो मार्क्स भी घटे तो उस पर प्रश्न होता है। तो आपसे पहला प्रश्न तो यही है, वो एक सीट जो खिसकी वो क्यों खिसकी, बताइए।
देखो, एक तो मैं सरदार साहब की कर्मभूमि आनंद से आता हूँ, मैं सरदार साहब को नमन करता हूँ और गुजरात भी आदरणीय प्रधानमंत्री आदरणीय गृह मंत्री जी का स्टेट है। 26 की 26 सीट 2014 में आई थी, 2019 में भी आई थी, एक सीट हमारी एक गई है। आपको भी मालूम है कि वहाँ कुछ न कुछ आंदोलन भी चला है, क्षत्रिय आंदोलन भी चला है, काफी सारे congress के वो भी
मितेश मितेश भाई मितेश भाई आपको आप लोगों को भुगतना पड़ा पुरुषोत्तम रूपाला के, के बयान के बाद जो गुस्सा राजपूत समाज का था उसका खामियाजा भुगतना पड़ा।
हंड्रेड परसेंट भुगतना पड़ा है, मैं एक्सेप्ट करता हूँ। मेरे मत क्षेत्र में भी आठ लाख क्षत्रिय वोट थे, फिर भी मैं पटेल होके भी वहां से जीत के आया हूँ। जो एक सीट गई है, मैं आपने बात किया, वो एक सीट भी थर्टी थाउजेंड वोटों से गई है। ये भी नहीं जानी चाहिए थी, लेकिन जो congress की विधायक थी वो थोड़ी उसमें ज़्यादा प्रभावित भी थी और उन्होंने काम भी वहाँ के विधायक रोके भी किया है। लेकिन 26 की 26 सीट जीतने की पूरी उम्मीद थी और ये आनंद की सीट भी सभी लोग गिनते थे कि ये congress जीतेंगे, लेकिन बड़ी मेहनत है, कार्यकर्ताओं की मेहनत है, मतदाताओं ने वोट दिए हैं, उसकी मेहनत है। 65 परसेंट से ज्यादा वोट ये बार भी दिए गए हैं। मैं कार्यकर्ता और मतदाताओं को ये जीत की बधाई देता हूं। मेरे मत क्षेत्र में जित जिन्होंने भी काम किया है सब कार्यकर्ताओं को मैं ये जीत की बधाई देता हूं। दूसरा, तीन काम जो आप बोल रहे हैं, तीन काम में महिसागर रिवर जो आती है आनंद डिस्ट्रिक्ट और बड़ौदा डिस्ट्रिक्ट के इसमें आती है, तो वहां से फार्मर्स की एक डिमांड है, खेडूतों की एक डिमांड है कि वहां वियर बने, बंद बने। जो पानी सी में से, दरिया में से आता है, वो खारा पानी आता है तो जमीन बिगड़ती है, वो जमीन न बिगड़े इसके लिए उनकी पूरी डिमांड है, वो पहला प्रायोरिटी है। और जहां ट्रैफिक की समस्या है वहां फ्लाईओवर बनाने की जरूरत है। गुजरात में मेरे मत क्षेत्र में वो फ्लाईओवर बनाएंगे। एनआरआई डिस्ट्रिक्ट है ये, गुजरात का आनंद डिस्ट्रिक्ट एनआरआई डिस्ट्रिक्ट है, तो एनआरआई जब आते हैं तो उनको जो भी तकलीफ है वो तकलीफें दूर करेंगे और जो भी कार्यकर्ताओं बोलेंगे वो कार्यकर्ताओं का काम करेंगे। कनेक्टिविटी तो मेरी पांच साल से है, कार्यकर्ताओं के बीच में रहता हूँ, भारतीय जनता पार्टी का एक कार्यकर्ता तरह ही रहूंगा, सेवक बन के ही काम करूंगा।
अच्छा, एक एक जो एवरेज एमपी सांसद कोई मेहनत करता है, सच सच बताइएगा ये पटेल साहब, थोड़ा आप लोगों को गुजरात में कम करना पड़ता है?
बस मोदी जी का नाम लेके, अमित भाई का नाम लेके आप लोगों को लगता है थोड़ा थोड़ा कम घूमना पड़ता होगा।
<laughs> ऐसा नहीं है, काम तो नहीं नहीं नहीं, घूमना तो पांच
अब जैसे उनको देखिए देवरिया में बहुत मेहनत करनी पड़ी, आप लोग उतना घूमते हैं क्या?
नहीं, नहीं, पांच साल भी पांच साल भी हमने बहुत घुमा है, तभी तो दूसरी बार पार्टी ने टिकट दिया है और दूसरी बार ये नेता को हरा के आए हैं।
हाँ हम्म
और 2019 में भी आपको मालूम होगा, आपका वही शब्द था कि आपने भरत सिंह सोलंकी को हरा के आए हैं, आप दिग्गज नेता हो गए, आपने बोला था, मेरे को अभी भी ये शब्द याद है।
हाँ। क्या बात।
हाँ, तो आज भी वही बोलता हूँ कि ये congress का गढ़ रहता था, लेकिन अभी छह विधायक आनंद डिस्ट्रिक्ट में भारतीय जनता पार्टी के हुए, वो पहली बार हुए कि छह विधायक भारतीय जनता पार्टी के हुए। आनंद की जनता अभी आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब के साथ है और विकास के काम करते रहेंगे।
और सफेद क्रांति के लिए जो क्षेत्र जाना चाहता है, आ, सफेद क्रांति के लिए, अमूल कोऑपरेटिव के लिए, वो उदाहरण और जगह पे आप लोग दोहराइए, क्योंकि देखिए कोऑपरेटिव किस तरह से काम कर सकता है, पैसा कमा सकता है, एक पूरे जगह की तस्वीर तकदीर बदल सकता है।
अमूल, अमूल है, हाँ, अमूल भी आनंद डिस्ट्रिक्ट में है, सफेद क्रांति जो बोल रहे हैं, अमूल भी आपको मालूम होगा कि आदरणीय सरदार वल्लभ भाई पटेल का ही वही गांव है, वहां से ही ये स्टार्ट हुई थी और पूरे देश में जो सहकारी क्षेत्र है वो आगे ले जाने में का अमूल का पूरा, हाँ हाँ कर रहा, कर रहे हैं और भी कर रहे हैं, यूपी में किया है, बिहार में कर रहे हैं, सभी जगह कर रहे हैं और पूरे भारत देश में करेंगे।
जी, जो कुरियन साहब ने किया है उसको और भी जगह पे कीजिए आप लोग, ये मैं कह रही थी। हाँ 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 ठीक है, देवरिया में जाऊं उससे पहले वहां पे। हाँ
आनंद में तो इनका आनंद ही आनंद है, लेकिन उससे भी ज्यादा बड़ा आनंद इस बार ओडिशा से सामने आया है, जय जगन्नाथ की भूमि से। हमारे साथ सांसद महोदय मौजूद हैं। भारतीय जनता पार्टी ने 21 में से 20 सीटें जीत ली हैं। तो मैं चाहूंगी सबसे पहले तो आप अपना परिचय दे दें।
हाँ, मैं विभू प्रसाद तराई हूँ। I have won from Jagatsinghpur constituency of Odisha. Actually, this time, out of 21 seats, BJP has won 20 seats. And uh, in 10th June, our BJP is going to form the government in our state.
कौन बन रहा है चीफ मिनिस्टर?
Uh, it, it will be decided tomorrow.
अच्छा, कल डिसाइड हो जाएगा ये।
हाँ, हाँ.
अब जरा अपने क्षेत्र के बारे में बताइए, आपने किसको हराया, वहां पर कितनी ताकत BJP को लगानी पड़ी, सबसे बड़ा मुद्दा क्या रहा जिसको अब आप अगले पांच सालों में एड्रेस करने वाले हैं?
Uh, I have won this seat defeating BJD candidate Rajashree Malik uh, with 41,000 margin. Actually, our constituency is a rich constituency. Actually, our constituency has so many industries. It is going to be industrial hub. On the other hand, it is, my constituency is rich with river and seashore, and so many opportunities are there. Mm. But due to negligence of state government, so many fundamental problems are there. So, my Effort will be there how our people, how our young persons will get employment, how the displaced persons will get employment and the land losers who have lost the land for the industries, how they will be rehabilitated there.
ठीक है,
On the other hand, in, in my constituencies, still irrigation facilities is not sufficient. On the other hand, my MP segment, around 23% belong to scheduled caste people.
हम्म, बिल्कुल।
Still today, they have not got the opportunity to get the dwelling houses with Pradhan Mantri Awas Yojana scheme.
तो अब आपकी सरकार बनेगी तो आवास जल्दी जल्दी बन जाएँगे वहाँ पर।
नहीं, नहीं,
अब जरा ये बता दीजिए, देखिए वहाँ पिछली बार आप लोगों ने आठ सीटें जीती थी इक्कीस में से, इस बार आप लोगों की पूरी बीस सीटें हो गई हैं। आ, एक सीट जो हम लोग गुजरात को लेकर पूछ रहे थे कि वहाँ पर भी एक सीट हार गए, तो ओडिशा में भी एक सीट हारे, क्या वजह रही उसकी, क्या समझ में आया आप लोगों को?
नहीं,
मतलब मध्य प्रदेश ने जैसे क्लीन स्वीप किया, वो वाली स्थिति से कैसे अछूता रह गया ओडिशा?
नहीं, actually in one seat at Koraput, Congress has won that seat.
Hmm,
On the other hand, BJD has lost all these seats. So now BJP is stronger in our state and with our state government, and there will be double engine government so that development work will be done very speedily.
hmm,
Uh, देखिए, actually the central government schemes were hijacked by the state government run by Naveen Patnaik.
hmm,
Actually, the Naveen Go- Patnaik government for 24 years, it was a government of corruption.
हाँ बिल्कुल। आप लोगों ने उनको इतिहास बनाने से रोक दिया, वो बेचारे इतिहास का ही हिस्सा हो गए, जो वो सबसे ज्यादा लंबे समय तक मुख्यमंत्री पवन
और आजकल आजकल दिलचस्प है कि प्रधानमंत्री जीत के बाद जो पहला भाषण देते हैं तो जय जगन्नाथ के साथ शुरुआत करते हैं।
जय जगन्नाथ के साथ।
तो ओडिशा का तो अब
और राष्ट्रपति चुनने का भी फायदा मिला, ओडिशा से ही राष्ट्रपति जी आती हैं, तो आदिवासी बहुल क्षेत्रों में वो इम्पैक्ट किया।
No, actually, our beloved Prime Minister has love for our state.
Hmm,
Actually, so many times he has gone to our state and he has got the blessings of Lord Jagannath.
और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू चूँकि वहाँ से आती हैं, आपको लगता है उसका भी असर हुआ, उड़ीसा का एक कनेक्ट बना सीधा अ, सेंटर से?
Yes, actually, uh, our beloved Prime Minister has fond of scheduled caste and scheduled tribe people. And so that he has taken our ST lady and he has made her our President of India.
ji.
ठीक है,
<coughs> On the other hand, actually, Our beloved Prime Minister is going to make India as a third economy. My constituency has contribution to uh, connect with this Indian economy.
ठीक है, चलिए बहुत धन्यवाद सांसद जी आपका। अब तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था नरेंद्र मोदी बनाएँगे तो उसके लिए एक बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा इनके इलाके का, इसका जिक्र करते हैं। बहुत धन्यवाद आपका।
तो
Thank you, thank you.
Odisha से
ऐसा राज्य जहाँ पर आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस है ओडिशा में, मतलब जबरदस्त कमाल किया है, टू ऐसा राज्य जहाँ पर फिसले हैं। देवरिया से शशांक मणि जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, जुड़ गए हैं यहाँ पर। और अगर फिसले तो सबसे ज्यादा यहीं पर फिसले, उत्तर प्रदेश में। तो इससे पहले कि मैं आपकी सीट पर, आपकी चुनौतियों पर बात करूँ सांसद जी, यूपी में क्या ऐसा हुआ, कहाँ पर आप लोगों ने प्लॉट पूरी तरह से खो दिया कि ये स्थिति झेलनी पड़ी?
देखिए, मैं देवरिया का सांसद हूँ, तो अभी निकल के आया हूँ, चुनाव जीत के आया हूँ। मुझे एक दो हफ्ता दीजिए, फिर उसके बाद यूपी का विश्लेषण करूँगा आपके साथ बैठ के।
हाँ,
अभी देवरिया के बारे में आप प्रश्न पूछिए, मैं उसके लिए उत्सुक हूँ।
देवरिया में क्या क्या कीजिएगा? मैं देवरिया आई थी, खूब ढोल नगाड़े वहाँ पर बज रहे थे और जनता में काफी उत्साह था चुनाव को लेकर, लेकिन क्या आप लोग भाग पाए थे? आपको अपनी सीट पर क्या लग रहा था? आप लोगों के बीच जा रहे थे तो आपको क्या समझ में आ रहा था?
देखिए, मैंने आदरणीय प्रधानमंत्री के दो बड़े प्रमुख मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ा, एक विकसित भारत और दूसरा सबका प्रयास। और आने वाले समय में भी मैं इन दोनों मुद्दों को ही लेके अपने क्षेत्र में पाँच साल के लिए काम करूँगा। और विकसित भारत का जो स्वप्न है पूरे देश भर में है, लेकिन हमारे देवरिया में भी है। देवरिया में हर गाँव में जब मैं गया तो विकसित भारत की बहुत उत्सुकता थी और उसके ऊपर हम लोगों ने चुनाव लड़ा। और जो सबके प्रयास का शब्द है ये बहुत प्रासंगिक है। मेरा ये मानना है कि वोट देना एकमात्र है, लेकिन अठारह दशमलव छह लाख लोग जब वोट दे के उसके बाद सांसद के साथ या विधायक के साथ या डीएम के साथ आगे चलेंगे तभी गणतंत्र की परिभाषा बनेगी। तो जो तीन मुद्दे जो मेरे सामने हैं, जो कि जिसके लिए मैं काम करूँगा, तीन चार हैं, लेकिन तीन प्रमुख जो हैं, एक तो बहुत सालों से, चूंकि मैं जागृति मूवमेंट का संस्थापक हूं, तो इसलिए मैं वहां स्वरोजगार, आत्मनिर्भर भारत के लिए स्वरोजगार और रोजगार के लिए बहुत काम कर रहा हूं, करता रहूंगा।
हाँ, वहाँ पर क्या है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में?
वहां पर हैंडीक्राफ्ट्स है, खास करके मूंछ पे हमने बहुत काम किया है और हमने करीब 120 पहले से ही उद्यमी छोटे बड़े खड़े कर दिए, हिंदी और भोजपुरी कॉल सेंटर किया है, अन्य चीजें की हैं।
अच्छा,
दूसरा प्रमुख मुद्दा है हम लोग शहरीकरण कैसे करें ताकि एक, एक जैसे देवरिया जैसा शहर है उसको और सुगम चीज़ है। तीसरा महिलाओं के लिए मैं करना चाहता हूं, क्योंकि महिलाओं ने मोदी जी के लिए मुझे भी बहुत वोट दिया है। और चौथा किसानों के लिए हम लोग कैसे एग्रो प्रोसेसिंग पार्क वहां बनवाएं। लेकिन प्रमुख रूप से मैं संदेश अपने देवरिया वासियों को भी देना चाहता हूं, कुछ हद तक देश को देना चाहता हूं, ये काम एक सांसद अकेला नहीं कर सकता। उसके लिए सबका साथ, सबका प्रयास बहुत आवश्यक है और सबका प्रयास नहीं होगा तब तक हमारा गणतंत्र दिन दुगना रात चौगुना आगे नहीं बढ़ पाएगा।
मेरा एक सवाल था,
एक बात तो लेकिन आप लोगों के मन में आ रहा होगा ना कि इस बार तो राम जी आए थे, उसके बावजूद क्यों फिसले? क्या इसमें बहुत बड़ा एक लर्निंग है BJP के लिए? क्या ये कमंडल की राजनीति पर हमेशा के लिए एक खत्म होता हम देख रहे हैं ये अध्याय।
मेरा ये मेरा ये मानना है कि राम जी का आना सिर्फ एक मंदिर बनाना नहीं, राम राज की अवधारणा पूरे क्षेत्र में, पूरे देश में जाएगी। और विकसित भारत कुछ हद तक आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने उसे जोड़ दिया है कि कैसे हम लोग अपने क्षेत्र में आगे बढ़ें। तो राम राज आप सिर्फ एक मंदिर के बनाने से मत जोड़िए। राम राज की अवधारणा आज की तारीख में मैं धोती कुर्ता पहन के अगर बाहर भी चला जाता हूं, इसका मतलब यह है कि आज हम लोग अपनी संस्कृति में विश्वास कर रहे हैं और आत्मनिर्भरता और सांस्कृतिक राष्ट्रवाद की भावना सिर्फ राम राज से ही आएगी। ये बहुत बड़ा, बहुत बड़ा एक, एक नई पहल हुई है और इसको हम लोग हल्के में नहीं लेना चाहिए। देखिए, इलेक्शन आते हैं जाते हैं, हार जीत का विश्लेषण हम लोग भी कर रहे हैं, लेकिन प्रमुख बात यह है कि पूरे देश भर में जो राम राज की एक अवधारणा आई है कि हम लोग अपनी शक्ति से, अपने स्वावलंबन से, अपनी आत्मनिर्भरता से, अपनी संस्कृति से आगे बढ़ सकते हैं, ये बहुत बड़ा एक योगदान है और मैंने इसको गांव-गांव देखा है।
ठीक है सांसद जी, एक सवाल है मेरा। हाल ही में देवरिया में जातीय संघर्ष की स्थिति बनी हुई थी और एक चीज और है जो आपसे जुड़ा हुआ है, बहुत ज्यादा चर्चा हो रही थी देवरिया से कौन आएगा, कौन लड़ेगा चुनाव। सबसे आखिरी में एक तरह से BJP ने आपके टिकट को फाइनलाइज किया, तो ये जो बड़े बड़े दिग्गज देवरिया के रहे उसमें कैसे आपने बाजी मार ली? और दूसरा जातीय संघर्ष, क्योंकि वहां पर एक बड़ा मुद्दा है, उसको रोकने के लिए क्या करेंगे? गोरखपुर से बिल्कुल एक घंटे का रास्ता है देवरिया का, सटी हुई सीट है। अब गोरखपुर में डेवलपमेंट का जितना काम हुआ है, अब देवरिया वालों का भी मन करेगा भैया इधर भी लेकर आइए, तो उसके लिए क्या कीजिएगा आप?
देखिए, सीट तो मुझे मालूम नहीं क्यों दिया गया, ये तो आपको राष्ट्रीय हमारे अध्यक्ष जी से और, और अन्य लोगों से पूछना पड़ेगा। लेकिन एक प्रमुख मुद्दा है कि मैं बहुत सालों से वहां काम कर रहा हूं अपने रोजगार के लिए, स्वरोजगार के लिए। रही बात जाति समीकरण की, देखिए मेरा पूरा विश्वास है कि जाति समीकरण है, लेकिन आज की तारीख में भी वोट शिफ्ट कर रहा है जो विकास
जातीय संघर्ष अभी हाल ही में
जाति संघर्ष के बारे में इस, इस मुद्दे को मैं इस, इस मंच पे नहीं उठाना चाहता हूं, उसके लिए अलग हो, हो सकता है। लेकिन मेरे हिसाब से आज की तारीख में यहां भी जातिगत समीकरण जो है वो हमारे पक्ष में धीरे धीरे बढ़ रहा है, हम लोग विश्लेषण कर रहे हैं। तीसरा आपका क्या प्रश्न था?
गोरखपुर से सटा हुआ है, विकास का काम कैसे लेकर जाएंगे देवरिया?
देखिए, देखिए योगी जी का, योगी जी देवरिया को अपना आंगन मानते हैं, उनका पूरा सानिध्य रहता है।
गोरखपुर में इतना विकास हो गया।
मोदी जी आए, राजनाथ जी आए, अमित शाह जी आए हमारे यहाँ, हम तीनों योद्धाओं के साथ मिलजुल के अपने क्षेत्र को आगे बढ़ाएंगे। शीर्ष नेतृत्व का पूरा आशीर्वाद मेरे क्षेत्र पर है, मुझे पूरा विश्वास है हम लोग इसको आगे बढ़ाएंगे अच्छी तरह।
एक सवाल मेरा ये भी है कि तरह तरह की अब कॉन्स्पिरेसी थ्योरी चल रही है, साजिश की थ्योरी, कि इसने सैबोटाज कर दिया यूपी में BJP के प्रोस्पेक्ट्स को, उसने सैबोटाज कर दिया, कुछ था ऐसा?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मुझे पूरा विश्वास है कि जो मूलभूत हम लोग को विश्लेषण करना है वो षड्यंत्र का नहीं करना है। हम लोग मूलभूत विश्लेषण करना है कि जनता के बीच में हम लोग अपनी आवाज और बलपूर्वक कैसे ले जाएं। इसमें यही एक, एक वो है, एक प्रश्न है, क्या हम लोगों ने उतना प्रयास किया? मैंने भी बहुत, जैसे किसी ने बोला एक हज़ार गांव घूमे, मैंने पाँच सौ छह सौ गांव घूमे व्यक्तिगत रूप से, टिकट लेट भी मिला तब भी मैंने बहुत गांव घूमे, लेकिन शायद हम लोग को और प्रयास करना चाहिए था। फिलहाल मैं जीत के आया हूं, अच्छी खासी जीत है पूर्वांचल की, इसका ही मैं जोश मना रहा हूं।
बहुत बहुत बधाई आपको। आ, और यूपी में सबसे बड़ी चुनौती है ताकि आप लोग जो परफॉर्मेंस है उसमें, क्योंकि अखिलेश यादव का कद, लेकिन देखिए सैंतीस सीटें उन्होंने जीती है। इससे पहले के बारे एक सवाल और, चूंकि यूपी बहुत इंटरेस्टिंग है इस बार, सैंतीस सीटें सिर्फ अखिलेश यादव की आई हैं। दो लड़के, दो लड़के पहले भी साइकिल चढ़े थे, ये हुआ था, आप लोगों ने खूब बोला, लेकिन जनता ने उनकी तरफ वोट दिया।
इसकी वजह आप क्या मानते हैं? क्योंकि देखिए, जो आपका चुनावी दुश्मन है उसको भी समझना पड़ेगा अगर आगे बढ़ना है तो। क्या है उनकी जीत का आकलन कैसे करेंगे?
देखिए, ऐसा है, मैं बहुत बहुत गंभीरता से मैं इसमें नहीं जाना चाहूँगा, एक दो बिंदु मैं रखना चाहता हूँ आपके सामने। एक तो देखिए, इंडी अलायंस ने कई ऐसे वादे किए जो देश को डुबाने वाले वादे थे। अगर वो बाई चांस सरकार में आ जाते तो देश श्रीलंका बन जाता दोस्तों, ये आप लोगों को मानना पड़ेगा, क्योंकि इतना एक लाख एक व्यक्ति को ये सब, ये सब चीजें। दूसरा चीज, उन्होंने काफी बरगलाया लोगों को कि कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में ये सब चीज। आज देखिए, कल हमारे प्रधानमंत्री जी आए, पहला काम उन्होंने किया कॉन्स्टिट्यूशन का नमन किया, कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बात करी। तो मेरे हिसाब से ये जो, जो डेस्परेट गेम होता है कई लोगों का, वह ये दोनों लड़के कर रहे थे, इससे आगे कुछ नहीं है।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका सांसद जी।
चलिए, देवरिया में तो शानदार जीत मिल गई है। हमारे साथ और भी तमाम सांसद महोदय मौजूद हैं जिन लोगों को जाना भी बहुत देर से, तो मैं चाहूँगी सबसे पहले आप अपना ही परिचय दें, बताइए क्या करके आए हैं, जीत कर आए और लोकसभा का कार्ड भी अब गले में है भगवा वस्त्र के साथ।
धन्यवाद चित्रा जी। मैं उत्तर प्रदेश की मिश्रिख संसदीय क्षेत्र से आता हूँ और यशस्वी प्रधान जी ने, प्रधानमंत्री जी ने मुझे पुनः अपना अवसर प्रदान किया और मैं चौथी बार सांसद चुना गया हूँ। तो मैं इस अपने शीर्ष नेतृत्व को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और जनता के बीच में गया, चुन करके आया और बहुत से ऐसे विकास कार्य भी हुए जिनको जनता ने सराहा और मुझ पर पुनः अपना विश्वास जताया और जताया।
अब ये क्या आप लोग कर देते हैं कि चार चार बाद वहाँ की जनता आपको चुनकर भेज रही है, क्या जादू किया हुआ है अपने क्षेत्र के अपनी जनता पर?
जनता विश्वास करती है, हम उनको जो वादे करते हैं, अगर वादों पे हम खरे उतरते हैं, उनके बीच में रहते हैं, तो जनता जरूर विश्वास करती है। जैसे मेरा, मेरा जो गृह विधानसभा है, उसकी मैं वहीं इसी क्षेत्र का रहने वाला हूँ। मैं एक गांव से आता हूँ, शाहपुर रटिया हमारा गांव पड़ता है, संडीला तहसील पड़ती है। तो वहाँ से संडीला में जो मुद्दे थे, जैसे वहाँ पे इंडस्ट्रियल मैंने डेवलपमेंट कराया, लोगों में उसकी सराहना आई। मैंने क्षेत्र में लगातार माननीय प्रधानमंत्री से मांग की कि प्रधानमंत्री मित्र पार्क, वहाँ पे एक टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी जो बंद हो गई सरकारी, लेकिन फिर उसके बाद हमारे क्षेत्र को प्रधानमंत्री मित्र पार्क के तहत लखनऊ और हरदोई जनपद का ये सटा हुआ हिस्सा, वहाँ पर ये रोजगार के लिए मिली। बर्जर फैक्ट्री हमारे यहाँ आई, तो ये रोजगार की व्यवस्था भी बनी वहाँ पर। तो इस संडीला जो कि वहाँ पे बड़ी स्थिति है, संडीला का लड्डू बहुत फेमस है, आपने कई पिक्चरों में भी नाम सुना होगा।
आपके तो दोनों हाथों में ही लड्डू है, बार बार जीत के जनता आपको भेज रही है संसद भवन।
नहीं नहीं, ये जनता का स्नेह प्यार है, मिलता रहता है और लगातार चौथी बार मुझे आशीर्वाद दिया है तो जनता का प्यार ही मिला है। और आ, मैं अभी 48 साल का हूँ, मैं तो काफ़ी पहले आ गया था और फोर्थ टेन्योर होना मेरा तो सौभाग्य है और मैं उनके बीच में रहता हूँ। बहुत से ऐसे विकास, जैसे बिल्हौर क्षेत्र मेरा पड़ता है जो कानपुर से छटा हुआ है। कानपुर का क्षेत्र जीटी रोड, जीटी रोड बहुत दिनों से जो शेरशाह सूरी द्वारा बनवाई गई थी ऐतिहासिक रोड, वो वैसे ही पड़ी हुई थी। माननीय प्रधानमंत्री जी से हमने रिक्वेस्ट करी और रिक्वेस्ट करी और वो बनी और बन के तैयार हो गई वहां पर, तो वो क्षेत्र आज खुशहाल है। अब वहां पे इंडस्ट्रीज और बढ़ रही है। कानपुर कभी मैनचेस्टर कहलाता था।
अच्छा, जरा एक जल्दी से सात मंत्री आपके उत्तर प्रदेश के चुनाव हार गए।
जी
अब मैं कहीं गलत होंगी तो आप मुझे करेक्ट कर दीजिएगा। ऐसे में जो कई बार चुने हुए सांसद हैं उनके ऊपर आलाकमान की नजर है कि भैया किसको मंत्री बनाया जाए, जातिगत समीकरण कैसे साधे जाए।
जी।
अब चार बार से आप जीते हैं बड़ी बड़ी मार्जिन से, तो क्या उम्मीद कर रहे हैं आलाकमान से आप?
नहीं, ये तो देखिए शीर्ष नेतृत्व का अपना आकलन है।
आपके दिल में कौन सा लड्डू फूट रहा है, इसको लेकर है मन में विचार?
नहीं, मेरा तो देखिए जनता के बीच में रहना ही यही मेरा काम, मैं तो रुकता भी नहीं, फ्राइडे में वापस चला जाता हूँ।
हम्म
तो जनता ने ही चुना है और जनता के द्वारा जनता के लिए, तो इसीलिए जनता के बीच में रहना मेरा, मैं पसंद भी करता हूँ और रहूंगा भी, क्योंकि उन्होंने ही मुझे बार बार चुनना है। अभी जो आपने लगातार अभी पूछ रहे थे, तो मैंने तो अपना प्लान बना लिया है कि मुझे पाँच साल क्या करना है। जब मैंने इससे पहले भी सांसद था मैं इस लास्ट टेन्योर में, तो संडीला के लोगों ने एक डिमांड करी कि सांसद जी पुल नहीं बना है रेलवे का, लेवल क्रॉसिंग दो सौ उनचास। मैंने कहा मैं बनवाऊंगा, अगर नहीं बनवा पाया तो आपके बीच में चेहरा दिखाने नहीं आऊंगा।
हम्म
मैंने वो सैंक्शन कराया, काम चालू हो गया, जनता ने असीम स्नेह प्यार दिया और जो सर्वे रिपोर्ट आई उसमें 50% लोगों ने मुझे पसंद किया।
हम्म
क्यों? क्योंकि मैंने उनके काम किया, खरा उतरा, इसलिए तो जनता यही चाहती है। तो इसलिए मैं पच्चीस हजार से एक विधानसभा से, मैं चार विधानसभा जीता, एक थोड़ी मार्जिन से कम हुई।
हम्म कम हो गई थी।
जितना आ, मुझे पिछली बार मिला था पांच, पांच लाख चौंतीस हजार, मैं चार लाख पचहत्तर हजार पाया, मुश्किल से दस परसेंट तो वैसे भी माइनस हो जाता है।
हम्म
तो कहीं जा करके मैं पचास हजार साठ हजार से मैं लूज मतलब माइनस हुआ।
आप इतना जीत रहे हैं, ये बताइए अपने सहयोगी स्मृति ईरानी हारी जो केंद्रीय मंत्री हैं, स्मृति ईरानी हो गई, अजय मिश्रा टेनी हो गए, दूसरी तरफ आप उठा लीजिए मेनका गांधी हो गई, इधर कौशल किशोर हो गए, कई ऐसे बड़े बड़े नाम रहे जो चुनाव हार गए।
जी जी
तो वहां पर ऐसी क्या स्थिति रही? देखिए आरक्षण का मुद्दा जिसको विपक्ष की ओर से उठाया गया, BJP में माना जा रहा है कि बड़ी हार की वजह बना, आप लोग समझा नहीं पाए लोगों को। लेकिन अगर आप चार बार से वहां पर जीत कर आ रहे हैं तो यानी कि आपके इलाके में असर नहीं पड़ा।
नहीं
किस तरह से आपने जनता को समझाया और अपने दूसरे सांसदों को क्यों नहीं समझाया आपने?
देखिए, ये प्रॉपर प्लानिंग होती है। आप लड़ते हैं तो कोई रणनीति बनाते हैं, आप कैसे उस पर करेंगे। आप भी कोई कार्यक्रम करते हैं तो पूरा उसका रोड मैप बनाते हैं। तो हमें अगर लड़ना है तो हमें एक पूरा खाका खींचना पड़ेगा।
हम्म
तो काफी पहले हम लोग तैयारी शुरू करते हैं, धीरे धीरे वर्कआउट करते चले जाते हैं। तो शायद मैंने तो अपना काम किया पूरी तरीके से, और जनता ने विश्वास भी किया और जिताया भी।
आप जो लोग हारे हुए हैं इन्हीं को पकड़ेंगे और उसके बाद ये देखना दिलचस्प रहेगा कि फिर आगे क्या स्थिति बनती है BJP की उत्तर प्रदेश में।
एक और राज्य जहां पर राजस्थान में बहुत अच्छा BJP नहीं कर पाई है लेकिन अपनी सीट पर अच्छा किया है, हमारे साथ लुम्बाराम चौधरी जी जुड़ रहे हैं जो कि जालौर से सांसद हैं और आपने वैभव गहलोत को हराया और पहली बार सांसद हैं आप। हाँ, तो चलिए माइक उठाइए सर। और माननीय सांसद जी, पहले तो ये बताइए कि आपकी उम्र कितनी है सर? 59।
फिफ्टी नाइन।
और आपने वैभव गहलोत को हराया है, इस उम्र में पहली बार सांसद बने, तो पूरा अनुभव बताइए आपके लिए ये कैसा था ये अनुभव, ये चुनाव।
चुनाव के लिए मैं पहले तो हमारे आदरणीय नरेंद्र जी मोदी जी, आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष महोदय नड्डा जी, अमित शाह जी और राष्ट्रीय और प्रदेश नेतृत्व को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि जिन्होंने मेरे जैसे साधारण कार्यकर्ता को और एक किसान को टिकट दिया, उसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। और चुनाव के लिए जहाँ तक हमें, मैंने छियालीस साल से जनता के बीच में रहा हूँ और मैं वार्ड पंच से मेरी शुरुआत थी, वार्ड पंच के बाद सरपंच, फिर प्रधान और अभी वर्तमान में मैं जिला परिषद का मेंबर हूँ। इसी कारण से हर समय जनता के बीच में रहने का मौका मिला है और जनता की सेवा करने का मौका मिला है। इसी कारण से जनता ने मुझे सहयोग दिया है और आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के दस साल के जो काम थे उसी कामों को लेकर के मुझे आशीर्वाद।
वैभव गहलोत के खिलाफ क्या बोलते थे जब आप लोगों के बीच में जाते थे? तो अपना कैंपेन कैसे किया आपने?
जहां तक तीन साल मुख्यमंत्री रहे आदरणीय अशोक जी गहलोत साहब, और वो खुद ही वहां फील्ड में थे।
हम्म।
राजस्थान के अंदर उन्होंने लोकसभा के कैंपेन के अंदर तिरपन सभाएं की, उसमें से बाईस सभाएं मेरे लोकसभा में उन्होंने की थी। और उन्होंने जो उनके बेटे लड़ रहे थे, फिर भी वही कह रहा हूं कि उन्होंने बाईस की थी।
उनके बेटे लड़ रहे थे भाई, तो वो तो पूरी ताकत जो हाँ।
जो जो वादे किए थे पूर्व में, उन्होंने अभी इलेक्शन के अंदर कि मैं जीत के तो ये करेंगे ये करेंगे, जो उन्होंने वादे किए थे, उन वादों के लिए हमने कहा कि पहले आप तीन साल तीन बार मुख्यमंत्री रहे हैं, छह महीनों के पहले आप आदरणीय मुख्यमंत्री थे, तो आपने उसमें से शायद आप अभी जो इलेक्शन के अंदर सारे लोगों को वादे बता रहे हो, ये वादे अगर आप उसमें से कोई काम पहले किए होते तो आज ये वादे आपको बताने की जरूरत नहीं होगी होती।
हम्म हम्म।
तो ये बात तो सही है।
काम क्या कीजिएगा चौधरी साहब? तीन काम बताइए।
हाँ, काम के लिए मेरे सबसे बड़ा जो मेरे लोकसभा में जो प्रॉब्लम है वो है पानी की, और पानी के लिए किसानों के लिए, और पानी के लिए मैंने पूर्व में भी कई सालों से मैंने लड़ाई लड़ी है और अभी भी पहली प्राथमिकता रहेगी वो पानी की है।
हम्म हम्म
पानी में जैसे हमारा बड़ा बांध है जवाई बांध, उसी बांध को पुनर्भरण के लिए मैं पूरी कोशिश करूंगा। माही का पानी जालोर सिरोही के लिए लाने के लिए कोशिश करूंगा।
हम्म।
और बत्तीसा बांध है जो पानी बहकर बाहर जा रहा है, उसी पानी को रोक करके हमारे जिले के अंदर लोकसभा के अंदर जो जो बांध है उसके बरसात का पानी जा रहा है, उस बांधों को भर करके किसानों के लिए पानी के लिए व्यवस्था।
हाँ। कई लोग ये कहते थे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जितनी लोकप्रियता गुजरात में है उससे अगर ज्यादा नहीं तो कम भी नहीं राजस्थान में है। लगातार क्लीन स्वीप कर रहे थे, इस बार क्या हुआ? भीतरघात हुआ, कई नेता भी से कह रहे हैं यूपी में, अन्य जगहों पर। क्या हुआ कि राजस्थान में इतनी सीटें घटी BJP की?
आपको लोकप्रिय बिल्कुल है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और 10 साल के अंदर आदरणीय हमारे नरेंद्र मोदी ने बहुत काम किए और उसी का कारण है कि हमारे सामने अशोक गहलोत साहब के लड़के खुद उतारे थे, उनके बोर्ड के पूर्व चेयरमैन सारे वहां पे उतरे थे, फिर भी जनता ने जो दो लाख से अधिक वोटों से मुझे जो जिताया है उसका श्रेय है वो आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की ओर से।
बाकी सीट जो खिसकी वो क्यों खिसकी?
बाकी सीटें कहीं पे किसकी है, पहले भी उन्होंने बताया कि इन्होंने गलत प्रसार किया है।
हाँ,
जैसे अगर ये आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की जो 400 सीटें पार हो गई तो संविधान को चेंज कर देंगे, ये करेंगे, उन्होंने लुभाने की घोषणा, उसके, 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 उसका नुकसान
उसका नुकसान आपको भी लगता है कुछ सांसदों ने जो उम्मीदवारों ने कह दिया कि संविधान बदलेंगे, उसका नुकसान हुआ।
congress
पुरुषोत्तम रूपाला का बयान,
वो भी कुछ नुकसान हुआ है।
हम्म,
हमारे पड़ोसी गुजरात है और गुजरात होने के कारण वहां पे किसी जगह किसी सीटों पर जो नुकसान हुआ है वो रूपाला का भी हुआ है।
तो आरक्षण का मुद्दा आपको लग रहा है और ये राजपूतों वाला बयान, ये दोनों भारी पड़ा।
हाँ, दोनों उसके अंदर कहीं कहीं ना कहीं पर।
भीतरघात भी हुआ क्या?
हाँ जी, नहीं, भीतरघात के लिए कोई ऐसी भीतरघात नहीं हुई।
भीतरघात अंदर अंदर,
भारतीय जनता पार्टी एक है और सभी जगह कार्यकर्ताओं ने एक राय होकर के इलेक्शन लड़ा।
हाँ, अब लोग दोष सारा दे रहे हैं कि अगर राजस्थान यूपी ने ठीक किया होता तो पीएम को किसी दूसरे सहयोगी दल के भरोसे नहीं रहना पड़ता। ये राजस्थान की कमी रह गई इस बार।
हाँ, वो तो है ही। अगर हमारी सीटें आती तो नहीं, हमारा जो गठबंधन है वो तो सब हम साथ लेकर पूर्व में भी आदरणीय नरेंद्र मोदी चले हैं, अभी भी चलेंगे और अभी भी उनका सहयोग साथ में है, वो आपने कल देखा है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जायंट किलर आप कहलाएँगे, आपने अशोक गहलोत की पूरी ताकत के सामने मुकाबला किया और आपने उनके बेटे वैभव गहलोत को जालोर सीट से उठ, हराया है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बैठ जाइए, बैठ जाइए सांसद।
धन्यवाद।
देखिए, अब एक बेहद खास सांसद हमारे साथ आ चुके हैं, chirag paswan के आप रिश्तेदार हैं और जमुई से जीत कर आए हैं। मैं आपसे बातचीत करूँगी, बैठ जाइए, आपका स्वागत है। जमुई में ही जाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इनके लिए प्रचार प्रसार भी किया था, लेकिन उसके पहले मैं आ जाती हूँ, हमारे पास सात बार के सांसद उत्तर प्रदेश के हैं। कई ऐसी सीटें हैं जहाँ पर BJP लगातार गोरखपुर 89 से लगातार जीत रही है, बीच में थोड़े समय के लिए हार गई। आपके हाथरस से कई ऐसी सीटें हैं जहाँ पर कई कई बार भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतती रही है। आपका खुद का भी उदाहरण है हरदोई का। मैं चाहूँगी सांसद महोदय, सबसे पहले तो आप अपना परिचय दे दें आ, कि कब कब आप राज्यसभा में भी रहे, लोकसभा में भी रहे और इस बार आपने किसको हराया है, जरा परिचय दे दें। आपके इलाके के लोग आपको जानते हैं बखूबी, अब देश की बारी है।
मैं जयप्रकाश रावत हरदोई यूपी से भारतीय जनता पार्टी से सांसद चुना गया हूँ। वैसे लोकसभा में हमारा ये छठा कार्यकाल है और राज्यसभा से भी मैं एक बार रहा और जिस हरदोई से मुझे यहाँ से सांसद बना करके भेजा है हमारी जनता ने, लगातार इक्यानवे से लेकर के पांचवी बार हरदोई लोकसभा क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी से सांसद बनने का अवसर प्राप्त हुआ, सौभाग्य प्राप्त हुआ है।
जी। हाँ, कौन सा जादू आप लोग कर देते हैं कि हरदोई की जनता उन्नीस सौ इक्यानवे से आपको कई बार संसद भवन भेज चुकी और इस बार देखिए उत्तर प्रदेश में क्या हाल हो गया डबल इंजन की सरकार का बाकी जगहों पर।
देखिए, इसमें सबसे मेरा तो ये मानना है कि पार्टी के साथ अच्छा तालमेल और लगातार जनता में जो संवाद बना रहना चाहिए।
और जनता के बीच में यदि आपने एक बार विश्वास पैदा कर लिया तो मैं समझता हूँ वो हमेशा आपका आशीर्वाद देता रहेगी और अपना स्नेह देती रहेगी।
आप चूँकि वहाँ से लगातार जीतते रहे हैं, तो अब हमारे दर्शकों को ये बताइए, वो तीन बड़े काम आप कौन से करने जा रहे हैं अपने इस पांच साल के अगले कार्यकाल में?
देखिए, पिछले कार्यकाल में मैं यदि कहना मैं कहना चाहूँगा कि हमारी प्रदेश सरकार से और केंद्र सरकार से बहुत काफ़ी योजनाएं हमारे हरदोई लोकसभा में लागू हुई, जिसमें मेडिकल कॉलेज की स्थापना हुई, गंगा एक्सप्रेसवे का निर्माण कार्य चल रहा है और जो हमारे हरदोई और लखनऊ का 110 किलोमीटर का दूरी है वो सिक्स रोड बन रही है, हाँ सिक्स लेन रोड बन रही है जो लगभग 700-800 करोड़ रुपए की लागत से है।
ठीक है, हाँ, सिक्स लेन की सड़क, ठीक है, हम्म।
तो बहुत ज़्यादा काम प्रदेश सरकार ने और केंद्र सरकार की योजनाओं से हमारे लोकसभा में चल रहा है।
हम्म।
और जहाँ तक मैं अपनी आगे की योजनाओं बताऊं तो हमारी तो एक जो मैंने कोशिश भी की थी पिछली बार कि एक पुराना रेल मार्ग जो कई दशकों से बंद पड़ा है हमारे सांडी से गुरसहायगंज का, तो उसमें मैंने पिछली बार भी रेल मंत्रालय से भी संपर्क किया और काम भी चल रहा है, उसको फिर से उस रेल मार्ग को वो चलाया जाए, ये हमारा आगे का प्रयास रहेगा।
हम्म। हम्म।
और गंगा एक्सप्रेस वे के बगल में एक औद्योगिक क्षेत्र की भी प्रस्तावित है, उसको भी मैं चाहता हूँ जल्दी से जल्दी वो स्थापित हो, क्योंकि हरदोई लोकसभा, हरदोई जिले में संडीला औद्योगिक क्षेत्र जो कि हमारे अशोक जी का क्षेत्र पड़ता है, वो पूरी तरह से सेचुरेट हो चुका है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
वो भी 2017 के बाद जब हमारे माननीय योगी आदित्यनाथ आदित्यनाथ जी आए, उसके बाद से बड़ी बड़ी फैक्ट्री और इंडस्ट्रीज वहाँ पे स्थापित हुई और अब वहाँ पे चूंकि जगह नहीं बची है तो एक औद्योगिक क्षेत्र हमारे लोकसभा में भी प्रस्तावित है।
हम्म।
और मैं समझता हूँ
अब जरा ये बता दीजिए, इतने सारे कामकाज हुए हैं, कुछ हो रहे हैं, हमारे दर्शकों को अब जरा ये बता दीजिए, जो आप अपने सहयोगी जितने भी आपके सांसद आ रहे हैं उनको बताने जा रहे हैं कि वो कौन सी जादू की छड़ी घुमाएं जिसके बाद जनता उनसे ऐसे चिपके कि वो बार बार इधर उधर नहीं हो।
देखिए, लोकसभा का चुनाव बहुत बड़ा होता है, प्रत्याशी अपने बल पे चुनाव नहीं लड़ सकता है, नंबर एक।
क्या किया है आप? हाँ।
आप अपने जनप्रतिनिधियों के साथ जो आपके साथ हैं, चाहे वो ब्लॉक प्रमुख हों, माननीय विधायक हैं, हमारे संगठन के जो कार्यकर्ता हैं, पदाधिकारी हैं, उनके साथ बेहतर तालमेल करके आप प्रतिकूल से प्रतिकूल परिस्थितियों में भी विजय हासिल कर लेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है।
भीतरघात हुआ है क्या बाकी सीटों के लिए BJP का? कई साध्वी निरंजन ज्योति हो चुनाव हारी, कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने इस मुद्दे को उठाया है।
मैं अपनी लोकसभा की बात करूं तो मुझे कहने में बहुत ही कोई संकोच नहीं है कि एक भी विधायक ने कहीं किसी तरह का जो है पूरी तरह से हमारे साथ लगे रहे, पूरा हमारा संगठन लगा रहा, कार्यकर्ता लगा रहा। और मैं समझता हूँ शायद हरदोई लोकसभा में कहीं भी किसी तरह की किसी भी भितरघात नाम की चीज नहीं हुई। वैसे तो ये जो चुनाव की प्रक्रिया है कई लोग करते हैं, लेकिन जहाँ तक संगठन की बात की जाए या हमारे जनप्रतिनिधियों की बात की जाए, पूरा सहयोग पूरी तरह से मुझे मिला है।
ठीक है, चलिए बहुत धन्यवाद आपका आज तक के इस मंच पर आने के लिए।
Thank you.
तो आप देखिए सात सात बार के सांसद राज्यसभा के भी और लोकसभा के फिर एक बार जीत कर आए हैं BJP के टिकट पर।
क्या बात है, बताइए। सात बार मतलब इतने वर्ष आपके वहीं देश की संसद में पहुंच के बीते हैं। छत्तीसगढ़ की अब बारी है और छत्तीसगढ़ में भी BJP की जबरदस्त परफॉर्मेंस रही है। बृजमोहन अग्रवाल जी हमारे साथ रायपुर छत्तीसगढ़ से जुड़े हैं। तो सांसद जी जरा बताइए, एक तो छत्तीसगढ़ में इस बार परफॉर्मेंस अच्छी रही है, तो ये congress की नाकामी है या BJP ने इस बार कुछ अलग किया था?
देखिए, छत्तीसगढ़ में आज से नहीं, पिछले 25 सालों से अच्छी परफॉर्मेंस पार्लियामेंट में रही है और इस बार भी है।
हम्म,
और congress तो अब नाकाम हो ही गई है, पूरे देश में हो गई है।
कहाँ हुई है इस बार?
कहां
99 सीट्स लेके आए हैं, बावन से 99 पर गए हैं।
तो इस बार ले आए तो 99 में गए बावन से, उसके पहले क्या हालत थी?
हाँ,
उसके पहले तो कितनी बम्पर सीटें होती थी। तो आज तक सब पार्टियों की BJP की अकेले की जितनी सीट है उतनी सीट तो उनके सबके पूरे अलायंस की मिलाकर नहीं है।
हम्म
आज की तारीख में congress एक बार कभी बिल्ली के भाग से छीका टूट जाता है, परंतु हमेशा नहीं टूटता है।
हम्म हम्म
तो congress तो जाने वाली पार्टी है, अब वो आने वाली नहीं है।
हम्म हम्म
और ये लोकतंत्र की खूबसूरती है कि कभी किसी को ज्यादा कभी किसी को, पर आज साठ नहीं, अब आज साठ साल बाद अगर मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बन रहे हैं, वो तो उस समय बम्फर दो बार सीटें आ गई इसलिए लगता है।
लेकिन सीटें बढ़ती है तो जाने वाली कैसे हो गई? हाँ, हम्म
congress तो जाने वाली है, वो कभी congress की इंडिविजुअल सीटें सौ से ज्यादा नहीं बढ़ रही हैं पिछले तीन चुनावों में। तो आप ये मानिए अब वो उससे बहुत ज्यादा बढ़ने वाली नहीं है।
अच्छा सांसद जी ये बताइए कि आप लोग इस बार क्या अनूठा, क्या अलग करने वाले हैं छत्तीसगढ़ में?
देखिए, हम अनूठा करने वाले हैं। छत्तीसगढ़ इस देश में मिनरल स्टेट है, छत्तीसगढ़ पावर स्टेट है, ट्राइबल स्टेट है, फॉरेस्ट है।
हम्म
छत्तीसगढ़ में हम लगातार हमने काम किया है। अगर देश का फास्टेस्ट ग्रोइंग स्टेट 2020 तक कोई था तो छत्तीसगढ़ था, फास्टेस्ट ग्रोइंग सिटी कोई थी तो रायपुर सिटी थी। और आने वाले समय पर हम रायपुर को एक दिल्ली, बंबई, कलकत्ता जैसा, आप भी अगर रायपुर आई होंगी तो आपने देखा होगा कितनी तेजी से डेवलप हो रहा है।
बिल्कुल आए, देखिए, हाँ बदलाव है।
तो रायपुर तेजी से डेवलप होगा, बदलाव होगा।
तो बघेल साहब के टाइम हुआ या अब हो रहा है?
और हम वहां के भूपेश बघेल के टाइम तो जीरो था, उन्होंने तो शराब घोटाला, धान घोटाला, कोयला घोटाला, रेत घोटाला, महादेव ऐप सट्टा घोटाला, उन्होंने प्रदेश की जनता के लिए काम ही नहीं किया।
हाँ।
उन्होंने तो खाली छत्तीसगढ़ को लूटने का काम किया और छत्तीसगढ़ को लूटने के कारण जनता ने उनको पांच साल में ही विदा कर दिया।
हम्म
हमारी पहले पंद्रह साल सरकार रही, अब फिर से हमारी सरकार आ गई है।
हम्म
तो मोदी जी के ऊपर में मोदी जी की गारंटी जो पांच साल की थी उनको हमने तीन महीने में पूरा करके दिखाया।
तो इस बार इस बार एमपी के ही तर्ज पर छत्तीसगढ़ ने एक वक्त पर साथ था, अलग हुआ, एमपी के ही तर्ज पर छत्तीसगढ़ के लोगों ने वोट किया।
जी जी।
सबसे बड़ा इशू ऑन ग्राउंड वहां पर क्या था इस बार? so, जब विधानसभा चुनाव थे तो मुझे याद है बस लॉटरी स्कैम सुबह से शाम तक BJP के नेताओं की जुबान पर यही रहता था। इस बार ऑन ग्राउंड आपके लिए सबसे बड़ा इशू क्या था?
ऑन ग्राउंड सबसे बड़ी बात थी कि मोदी जी की गारंटी को जो सरकार पांच साल की गारंटियों को तीन महीने में पूरा कर सकती है, तो पांच साल में वो छत्तीसगढ़ के डेवलपमेंट के लिए कितना काम करेगी।
हम्म।
और पंद्रह साल हमने जो काम किया क्या, और हमने एक नारा दिया कि हम ही ने बनाया है, हम ही संवारेंगे, तो लोगों ने हमारे ऊपर में विश्वास किया और छत्तीसगढ़ में BJP को ग्यारह में से दस सीटें दी।
हाँ। ठीक है चित्रा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका सांसद जी।
11 से 10 सीटें मिल गई हैं। जल्दी जल्दी मैं आ जाती हूँ सर, आप अपना परिचय दें।
चलिए, thank you.
कई और चेहरे हमारे साथ रह गए हैं जो बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं बड़े धैर्यपूर्वक। मैं चाहूंगी आप अपना परिचय दें, किस तरह से आप जीत कर आए, पहली बार आप लोकसभा पहुंच रहे हैं तो क्या रहेगा एजेंडा इस बार का?
झारखंड से चतरा लोकसभा से मैं चुनाव जीत कर आया हूं। झारखंड की जनता, अपने लोकसभा क्षेत्र की जनता ने ढाई लाख मतों से मुझे चुनाव जिताया है। पहली बार मैं चुनाव जीता हूं। हमारे क्षेत्र में किसान बड़ी आबादी है, खेतों में पानी का अभाव है लगभग। मैं उस क्षेत्र में काम करना चाहूंगा। और पीने की भी समस्या है। और सबसे बड़ी हमारे यहाँ का मांग रहा रेल नेटवर्क हमारे जिले में नहीं है। देश की आज़ादी के इतने दिनों के बाद भी रेल का पटरी और सुनाई नहीं पड़ा, इसलिए क्षेत्र में मैं मांग हुआ। मैं उसके लिए केंद्र सरकार से
तो ये सोरेन साहब की पहले जब आप लोगों की भी सरकार थी, राज्य में भी थी, केंद्र में भी थी, तो क्यों नहीं उस समय अपने क्षेत्र में रेल लाइन बिछवाने का काम कर लिया आपने?
कुछ दूरी तक हुआ है, जैसे आप एक केवल जिले में गया से गया हमारे यहाँ से सटा हुआ क्षेत्र है बिहार का, कुछ दूरी तक गया के बाउंड्री तक आया है। हमारे यहाँ कोई वैसा परिस्थिति नहीं था। नक्स टाइगर प्रोजेक्ट है, सेंचुरी है, बहुत विपरीत परिस्थिति है, वहाँ सब काम आप नहीं कर सकते हैं विकास का। लेकिन अभी वो कुछ क्षेत्र वर्जित किया गया है, रिलीज किया गया है, तो इस बार प्रयास करके मैं प्रयास करूंगा कि वो मेरे क्षेत्र में काम आए और वो रेल नेटवर्क हमारे चतरा जिला उससे जुड़े।
आप लोग बड़ा उम्मीद कर रहे थे हेमंत सोरेन के जेल में जाने के बाद क्लीन स्वीप कर लेगी BJP झारखंड में, पूरे एकदम पूरा ताकत लगा दिया था भ्रष्टाचार के मुद्दे को लेकर, रैलियां और रोड शो भी वहां पर किया गया था, काम नहीं आया क्या ये मुद्दा कई हिस्सों में?
नहीं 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 नहीं, नहीं हमने हमने जोर लगाया ऐसा नहीं, हमने भ्रष्टाचार तो हुआ है।
हम्म
जब अब एक राज्य का मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री बनने के बाद खनन पट्टा अपने नाम से ले तो इसके बाद कहने की कहाँ जरूरत है, तो हुआ ही है। तो और वो अपना उसी कारण से उनको शिकंजा कसा है। हमने जोर लगाया ऐसा नहीं, हमें कर क्या, हमारी पार्टी तो जो अपने स्वाभाविक कार्य से कार्य करती है वो कार्य कर रहा था।
हम्म
हमें
तो अब तीन बड़े काम क्या करने वाले हैं आप इलाके में? एक रेल लाइन हो गया और बाकी?
हमारे यहाँ डैम, दो तीन डैम बने हैं, लगभग अधूरे थोड़े पड़े हैं, उनको बना करके उन चैनल के माध्यम से खेतों तक पानी पहुंचाना और पीने का पानी की व्यवस्था बनाना, हमारा ये तीन काम रहे।
ठीक है, चलिए बहुत धन्यवाद आपका सांसद जी aaj tak से जुड़ने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
चलिए अब तोखन साहू साहब से मिलाते हैं। बिलासपुर छत्तीसगढ़ से ये सांसद हैं और यहाँ पर इस बार परफॉर्मेंस अच्छी रही है, तो जो अच्छे परफॉर्मेंस वाले जितने स्टेट्स हैं उनके लिए तो बड़ी अच्छी खबर है, आप लोग के लिए मुस्कुराने की बहुत वजह है। यूपी वाले आजकल थोड़ा सा ऐसे दुखी होकर चलते हैं, उनको समझ नहीं आता अगला सवाल क्या आएगा। इस बार आप लोगों ने पिछली बार से क्या अलग किया? ये पहले में मैंने उनसे प्रश्न किया था लेकिन ठीक से क्लियर नहीं हो पाया। पिछली बार से आपने इस बार क्या अलग किया जिसकी वजह से आपकी परफॉर्मेंस में आप जो आंक रहे हैं कि ये एक टेम्पलेट बन सकता है, आपने अलग क्या किया जिससे ये स्पाइक आया इस बार?
देखिए, इस चुनाव को छत्तीसगढ़ की जनता माननीय नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए पहले ही मन बना चुकी थी। हम लोग जहां भी जाते थे तो सबके मन में यही बात थी कि माननीय नरेंद्र मोदी जी ने पिछले दस सालों में अनेक जन कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम से लोगों का जीवन संवारने का भी काम किए हैं।
हम्म।
देश में साहसिक निर्णय लिए हैं, बड़ी बड़ी समस्याओं का समाधान हुआ है।
हम्म।
धारा 370 समाप्त हुई है, 500 साल बाद हमारे प्रभु श्री रामचंद्र जी के मंदिर का निर्माण हुआ है और छत्तीसगढ़ हमारे
हम्म। हम्म। तो इसका फायदा तो सबसे ज्यादा यूपी वालों को मिलना चाहिए था, यूपी वालों को इसका फायदा क्यों नहीं मिला?
मैं छत्तीसगढ़ की छत्तीसगढ़ की बात कर रहा हूं।
हाँ, हाँ।
छत्तीसगढ़ भगवान राम का ननिहाल है, सबके आस्था और श्रद्धा के प्रतीक हैं और माननीय मोदी जी जो इन 10 साल में जो काम किए हैं उसके प्रति लोगों के मन में विश्वास था।
हाँ।
और विष्णुदेव जी की सरकार बनने के बाद मात्र तीन महीने के अंतर्गत माननीय मोदी जी की गारंटी पूरी हुई है।
हम्म। हम्म।
इस कारण छत्तीसगढ़ की जनता भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान किए हैं, भारी बहुमत से जिता करके भेजे हैं।
अलग क्या किया आपने अभी भी नहीं बताया। देखिए पीएम तो वही काम कर रहे थे जो यूपी में भी दिख रहा था लोगों को, छत्तीसगढ़ में भी दिख रहा था, एमपी में भी, राजस्थान में भी।
देखिए छत्तीसगढ़,
लेकिन यही बातें यूपी में क्यों नहीं चली और छत्तीसगढ़ में क्यों चली, ये प्रश्न है मेरा।
देखिए जैसा कि अभी हमारे उत्तर प्रदेश के हमारे माननीय सांसद जी बता रहे थे, संविधान बदल देंगे, आरक्षण समाप्त कर देंगे, ये भ्रम फैलाया गया, कुछ लोग भ्रमित भी हो गए और एक लाख रुपया देने का इनके द्वारा जो फॉर्म भरा गया उसका भी प्रभाव पड़ा है।
हाँ। हम्म।
हमारे यहाँ भी
ये खटाखट वाला मामला है।
हमारे यहाँ भी फॉर्म भरवाया गया था, पर छत्तीसगढ़ की जनता स्वीकार नहीं किए। उसके कारण थे, उसका कारण यह था कि 2018 में congress पार्टी के द्वारा घोषणा पत्र जारी किया गया था, उसमें कहा गया था कि यदि उनकी सरकार बनती है तो बेरोजगारों को पच्चीस सौ रुपये बेरोजगारी भत्ता देंगे, महिलाओं को पंद्रह सौ रुपये पेंशन देंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये न बेरोजगारी भत्ता दिए न पेंशन दिए, तो लोगों को लगा कि ये congress पार्टी फिर झूठ झूठ बोल रही है।
हम्म।
इसलिए जब जो 500 नहीं दे पाए वो एक लाख रुपए कहाँ से देंगे।
हम्म।
इसलिए छत्तीसगढ़ की जनता congress पार्टी के इन घोषणाओं पर वो विश्वास नहीं किए जनता और भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान किए हैं। भारतीय जनता पार्टी की कही हुई बात, एक एक चीज जन घोषणा पत्र में जो हमारे संकल्प पत्र में जो कहा गया था, वो सारी बातें श्री विष्णुदेव जी की सरकार के द्वारा पूरा किया गया है। इसलिए
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका सांसद जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
आप, आपका भी धन्यवाद।
हाँ।
और मैं आज तक परिवार के सभी सम्मानीय सदस्यों को कहना चाहूंगा कि छत्तीसगढ़ की धरती माता कौशल्या की धरती है, भगवान राम के नलिहा, ननिहाल है, माता महामाया विराजमान है रतनपुर में।
हाँ। बिल्कुल।
सभी परिवार के सदस्यों से मैं कहना चाहूंगा कि आप, मैं निमंत्रण देता हूं, आप आइए माता जी का दर्शन करिएगा।
क्या बात है, क्या बात है, ये तो पहला स्वागत आया है, किसी निमंत्रण आया है किसी सांसद जी से।
धन्यवाद। जी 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 जी, thank
बैठिए, बहुत
नहीं, वो
you.
धन्यवाद।
उत्तराखंड वाले भी निमंत्रण देकर गए हैं।
हाँ, देखे गए हैं।
चले, बहुत धन्यवाद आपका सांसद जी इसके लिए।
बैठिए।
और अब मैं आ जाती हूँ उत्तर प्रदेश, जिसको लेकर सबसे ज्यादा चर्चा है फर्रुखाबाद से। तीन बार के सांसद हमारे साथ आ चुके हैं। अब जरा माइक उठाइए और बताइए कि आप लोग तीन तीन बार से जीत रहे हैं, उधर बताइए आपके सहयोगी जो दूसरी सीटों पर थे उनका ये हाल हो गया। सबसे पहले आप अपना परिचय दें, किस तरह से लगातार तीन बार के आप सांसद हैं, कौन से मुद्दे पर जीत करा रहे हैं, जरा विस्तार से बताइए इसके बारे में।
मैं 2014 में पहली बार सांसद बना, 2019 में दूसरी बार सांसद बना, 2024 में तीसरी बार सांसद बना।
हैट्रिक।
म-, हाँ, मुकेश राजपूत मैं सांसद फर्रुखाबाद, और इसमें माननीय मोदी जी, माननीय योगी जी की कृपा है। और हमारे उत्तर प्रदेश में जिस तरह से डबल इंजन की सरकार काम कर रही है, लोगों में सभी लोग इसको पसंद कर रहे हैं। लेकिन इस बार मेरा अपना मानना है कि जिस तरह से congress और का-, Samajwadi party के लोगों ने निचले स्तर पर हमारे यहाँ की पिछड़ी हुई जनता है, वो दलित समाज और पिछड़े हुए समाज को भ्रमित करने का काम किया है कि ये संविधान बदल देंगे, 400 पार आएंगे, सीटें लाएंगे तो संविधान बदल देंगे, आरक्षण बदल देंगे, हम 5 किलो का 10 किलो अनाज देंगे, हम 1-1 लाख रुपए खाते में डालेंगे। इस तरह से सीधी सादी जनता को, भोली भाली जनता को नीचे जाके, गांव-गांव में जाके, मजरे मजरे में जाके पूरा कैंपेन किया, समझाने का काम किया, और वो भी गोपनीय रूप से। चुनाव ऊपर उनका नहीं दिख रहा था, ऊपर जहां पर भी जनसभाएं हो रही थी, हमारे हर लीडर्स जा रहे थे, बड़ी-बड़ी जनसभाएं हो रही थी, लेकिन इनका धीरे नीचे से कैंपेन चल रहा था। मैं कह सकता हूं कि जिस तरह से बामसेफ के लोग वहां इस चीज को नीचे दलित समाज हुआ, पिछड़ा समाज हुआ, उन्हें कन्विंस करने का काम कर रहा था।
आप लोग भी तो समझा रहे थे ना कि नहीं भैया नहीं बदलेगा संविधान, चार सौ का नारा इस वजह से नहीं है, लेकिन आपके ही कई नेताओं की ओर से इस तरह के बयान सामने आते हैं। अयोध्या से लल्लू सिंह क्यों हारे इसको लेकर चर्चा है, लेकिन लल्लू सिंह ने दिया था बयान कि चार सौ चाहिए ताकि हम संविधान बदल दें।
देखिए, बयान किसी का उनका होगा, व्यक्तिगत बयान हो सकता है।
माननीय मोदी जी को मैंने जहां तक देखा है इन दस सालों में, माननीय मोदी जी संविधान के हिसाब से ही काम करते हैं। जितना सम्मान माननीय नरेंद्र मोदी जी सम्मान को करते, संविधान को सम्मान देते हैं, आपने देखा है, हमने कल देखा है कि माननीय मोदी जी आए थे सेंट्रल हॉल में, सबसे पहले उन्होंने संविधान को ही नमन किया और जब भी लोकसभा में भी पुरानी लोकसभा से नई लोकसभा में आए तो संविधान को अपने सर पर रखकर नई लोकसभा में गए। तो इस तरह से मैं कह सकता हूं कि माननीय मोदी जी ने संविधान को मजबूत करने का काम किया है, कमजोर करने का काम संविधान को किया है वो congress की सरकार ने किया या congress की जहां सहयोगी सरकारें हैं उनने संविधान बदलने का काम किया, कमजोर करने का काम किया है। लेकिन कहीं न कहीं congress और congress के सहयोगी दलों ने इस तरह से रूमर नीचे फैलाने का काम किया है। जो मोदी जी ने कहा था कि इस बार 400 पार, और सभी लोग कह रहे थे इस बार 400 पार, जिस तरह से माननीय मोदी जी ने जो काम किए हैं तो लग रहा था कि इस बार 400 पार हम जाएंगे, तो उस 400 पार को लोग ले गए कि 400 पार लाएंगे, तो आ, आ गई 400 पार, तो इस बार संविधान भारतीय जनता पार्टी बदल देगी। ये दलित समाज में, पिछड़े समाज में ले जाने का काम किया है।
चलिए, आपने आपने काफी साफगोई से ये बात कही और कई सांसद यही बात बार बार दोहरा रहे हैं यहाँ पर जो ग्राउंड से आए हैं चुनाव लड़के।
इससे लोग कहीं ना कहीं गुमराह हुए।
अब अरुण भारती जी को देते बहुत बहुत धन्यवाद आपका माननीय सांसद जी।
Thank you.
अरुण भारती जी को मैं सांसद कहूं LJP का या chirag paswan जी का जीजा जी कहूं, जमुई सीट से आप लड़कर आए हैं, आपके लिए पूरा अनुभव ये चुनाव वाला कैसा रहा? और chirag paswan का जो इस बार स्ट्राइक रेट है उसकी खूब चर्चा हो रही है कि उन्होंने five out of five score किया। बार बार कहते हैं कि कौन मिनिस्टर बनेगा ये पीएम का प्रोरोगेटिव है, लेकिन वो बार्गेन भी बड़ी अच्छी कर लेते हैं। आपके लिए तो घर की बात है, जरा उनका माइंडसेट समझाइए और अपना अनुभव बताइए और तीन काम समझाइए।
बहुत बहुत धन्यवाद अंजना जी। मेरा नाम अरुण भारती है, मैं जमुई से लोकसभा का सांसद चयन हुआ हूँ। ये मेरे लिए पहली बार है कि मैं संसद में आया हूँ। chirag paswan जी से जब मेरी डिस्कशन हुई थी कि हम लोग, मैं भी इस चुनावी राजनीति में आना चाहता हूँ, क्योंकि आपको याद होगा जब पार्टी और परिवार टूटा था, इससे पहले मैं अपने बिजनेस में इन्वॉल्व था, लेकिन जब पार्टी और परिवार टूटी थी तब से हम लोग लगातार ही जनता के बीच में जा रहे थे, अपनी बातें बता रहे थे और उनसे उनका आशीर्वाद प्राप्त कर रहे थे। ऐसे में जो chirag paswan जी की जो कर्मठता है, उनका जो जनता के साथ जुड़ने का जो उनका जादू है, वो मैंने देखा और ये भी देख देख पाया मैं कि कोई भी बदलाव नीचे निचले पायदान से ही शुरू हो सकता है, जनता से ही शुरू हो सकता है। ऐसे में उनके साथ जो मुझे अनुभव हुआ हुआ जनता के साथ जुड़ करके, मुझे भी लगा कि बहुत सारी बदलावों के लिए जरूरी होगा कि मैं भी चुनावी राजनीति में आऊं। लेकिन उसके लिए सबसे पहले chirag paswan जी की शर्त थी कि आपको पार्टी की प्रक्रिया से गुजर के ही आना होगा, क्योंकि मैं भी तब के आया हूं, आपको भी, आपका भी नाम नीचे से ही आना चाहिए।
अब अपनी सीट उन्होंने आपको दे दी, पीएम तक ने प्रचार किया। लेकिन जो दूसरे प्रश्न में मैं आ रही हूं, क्योंकि अब तो आप भी राजनीति समझ ही गए होंगे, चुनाव लड़े हैं तो congress की सीटें बढ़ी, आरजेडी की सीटें चार हो गई हैं। प्रश्न ये उठ रहा है कि कौन फेल हुआ वहां? नीतीश बाबू फेल हुए, BJP फेल हुई, या अंदर ही अंदर कई लोग कह रहे हैं कि आपस में समन्वय ठीक से नहीं बैठा, इधर से उधर नीतीश बाबू करते हैं, लेकिन देखिए सीटें बराबर आई हैं जेडीयू और BJP की। ऐसे में BJP क्यों फिसली है पिछली बार से, आपका क्या आकलन है?
देखिए, महाठगबंधन जो है जनता को बरगलाने में कुछ हद तक सफल रही है। मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि यह महाठगबंधन है, क्योंकि
ये आरक्षण वाला मुद्दा वहां पर भी, आरक्षण वाला मुद्दा वहां पर भी हावी रहा
नहीं, आरक्षण वाला मुद्दा वहां बिल्कुल काम नहीं किया। chirag paswan जी ने अपने जन संपर्क में बड़े ही आसानी से और बड़ी ही कर्मठता से जनता को यह समझाने में सफल हुए कि महाठगबंधन की किसी भी बातों में आने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी वो कुछ जगहों पे सफल हुए हैं और जो हमारी सीटें थोड़ी सी कम हुई हैं, ये जरूर समीक्षा का विषय है।
हम्म।
हम लोग गठबंधन में जब बैठेंगे इन बातों पे बात करेंगे और जानेंगे कि इन कारणों में हम और कैसे सुधार कर सकते हैं।
अब आते हैं असल मुद्दे पर।
जी।
एकदम जो कहूंगा सच कहूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं करूंगा। दो कैबिनेट मंत्री पद मांग रहे हैं क्या?
देखिए, हमारा जो मिशन था इस बार बिहार में नरेंद्र मोदी जी को मैक्सिमम सीटें दिलवाना, हमारा स्ट्राइक रेट इस मामले में बिल्कुल 100% रहा है और हम लोग अभी भी दिल्ली में टिके हुए हैं क्योंकि नरेंद्र मोदी जी को भारत का तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना है। ये प्रधानमंत्री जी का विशेषाधिकार है कि वो किसे मंत्री बनाते हैं किसे नहीं। इस बारे में अभी कोई भी कयास लगाना बेईमानी होगी।
लेकिन ये बताइए कि एक वक्त पर रामविलास जी को मौसम वैज्ञानिक कहा जाता था, लेकिन चिराग बाबू तो उनसे भी बड़े मौसम वैज्ञानिक साबित हो रहे हैं। वो बावजूद इसके कि चाचा को तवज्जो दिया गया, मंत्री बनाया गया, घर से बेदखल किया गया, फिर भी वो चिपके रहे, लॉयल बने रहे और उसी का सिला मिला कि वो आज इस मकाम पर है।
अगर देखिए
तो ये ये मौसम, मौसम जो पहचानते हैं, तो आप लोग ड्राइंग रूम में बैठते होंगे, सोफे पर क्या बात होती है कि आज तेज हवा चल रही है, आज मौसम का हवा का दबाव ज्यादा है, आज धूप निकलने वाली है, हल्की फुल्की बारिश होने वाली, कैसे समझते हैं?
देखिए chirag paswan जी, देखिए अगर आप रामविलास पासवान जी को मौसम वैज्ञानिक कहते हैं तो इसका मतलब है कि वो अब राजनीतिक हवाओं का रुख भाप लेते थे। ऐसे में chirag paswan जी अब वो हवा ही नहीं, वो आंधी भी हैं। और इस हिसाब से बिहार की राजनीति में जैसे उन्होंने हस्तक्षेप किया है, जिस तरह से वो जनसंपर्क कर पाए हैं, जनता से अपना जुड़ाव कर पाए हैं, हम लोग उसी इसीलिए हम लोग 100% स्ट्राइक रेट दे पाए हैं। हमारी सीटें थोड़ी कम हुई हैं पूरे गठबंधन की, लेकिन हम लोग अभी भी मेजॉरिटी में है वहां पे। और अभी कैबिनेट को लेकर के मैं ये कहूँगा कि ये वही पहले जो हमारा स्टैंड रहा है कि ये प्रधानमंत्री जी का विशेषाधिकार है, इसमें हम लोग कोई कयास न लगाए, हम लोग इंतजार करें। अगर कोई जिम्मेदारी chirag paswan जी को दी जाती है तो उसके लिए हम लोग तैयार रहेंगे।
खाने पर बात होती है कि नीतीश बाबू फिर पलट गए तब क्या होगा?
हम लोग अभी आने से पहले, दिल्ली आने से पहले
डिनर पर, डिनर पर डिस्कशन, नीतीश बाबू फिर पलटे कल सुबह तो क्या करेंगे?
ऐसी देखिए बड़ी ही साफगोई से मैं कहना चाहूँगा कि आने से पहले भी हम लोग माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से मिल करके आए हैं और मैं ये निश्चय के साथ कह सकता हूँ कि वो हमारे गठबंधन के बिहार में नेता है और हम लोग साथ मिल करके पाँच साल पूरे सरकार को चुना को चलाएँगे और हो सकता है कि आने वाले समय में उनके ही नेतृत्व में हम लोग बिहार का चुनाव भी लड़ेंगे।
हाँ। चलिए, हो सकता है आप कह रहे हैं, हालाँकि सम्राट चौधरी ने अभी से ही डिक्लेयर कर दिया है। नीतीश बाबू देखिए वो भी बहुत बड़े खिलाड़ी हैं पॉलिटिक्स के। सब लोग जब रूल आउट करने लगते हैं, और chirag paswan के भी कई बार दिखता था कि थोड़े उनके मन के अंदर एक चीज थी, वो नीतीश बाबू को लेकर उतना प्रेम नहीं दिखा पाते थे। वो बाउंस बैक किए, वो बारह सीटें लाए हैं BJP के बराबर सीटें। नीतीश कुमार को रूल आउट करना इतना आसान नहीं है, लेकिन उनके पलटने को रूल आउट करना भी आसान नहीं है।
देखिए, जहाँ तक अभी की बात है, गठबंधन में हम लोग इकट्ठे हैं, चट्टान की तरह प्रधानमंत्री मोदी जी के समर्थन में खड़े हैं और उनको दोबारा तीस, सॉरी, तिबारा तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाएँगे, ये हम लोग लेकर के चल रहे हैं अभी।
ये जो पीएम और चिराग जी का पीडीए चलता है, पब्लिक डिस्प्ले ऑफ अफेक्शन, जरा वो भी बताइए, क्योंकि चिराग बाबू भी तुरंत जाके एकदम ऐसे हाथ से पकड़ते हैं पीएम को, पीएम साहब भी उनका चेहरा वगैरह अपने हाथ से पकड़ते हैं। ये जो चल रहा है इसके पीछे का क्या कारण है?
देखिए, प्रधानमंत्री जी ने chirag paswan जी को जब एक सांसद से थे तब से उनको वो ऑब्जर्व करते रहे हैं, जिस तरह से उनका संसद में उनका कंडक्ट रहा है, कैसे संसद में वो हमेशा प्रेजेंट रहते हैं, चीज़ों को सीखने की कोशिश करते रहे हैं, जिसका प्रधानमंत्री जी ने भी अपने मंच से कहा था। इसके बाद उन्होंने chirag paswan जी के संघर्ष को भी देखा है, जिस तरह से वो फर्श से उठ करके अर्श पे जो उनको ला सकता था, उस सारे संघर्ष को उन्होंने देखा है। और देखने के बाद स्वाभाविक ही उनको मोदी जी का हनुमान कहते हैं, स्वाभाविक ही अपने हनुमान के लिए प्यार उमड़ता है।
हम्म,
और मुझे लगता है कि चिराग जी भी इसको डिजर्व करते हैं। उन्हों-, उन्होंने भी बहुत मेहनत करके उनके द्वारा एक सांसद की पार्टी को पाँच सांसद टिक-, टिकट दिए गए लड़ने के लिए, जीत करके आए।
हाँ, हाँ, लेकिन एक चर्चा इस बात पर जी बात चर्चा हो रही है कि देखिए, चाहे आप हो अरुण भारती जी, आप तो परिवार के हैं उनके, चाहे इससे पहले भी हमारे सामने सांसद थे शांभवी जी थी, एक चेहरा उन्होंने बदला है। मतलब हम देख रहे हैं कि जो अर्बन एलीट है उनमें से लोगों को चुन चुन कर वो टिकट दे रहे थे। किस आम कार्यकर्ता को, दलित को, मतलब क्योंकि ये LJP है, ये रामविलास जी की पार्टी है, ऐसे किस शख्स को उन्होंने टिकट दिया, इस पर भी खूब चर्चा हो रही है।
देखिए, अब अगर राजनीति की मैं बात करूं, बिहार में बहुत दिनों से चल रहा है कि भाई पढ़े लिखे लोगों को राजनीति में आना चाहिए, यंग लोगों को राजनीति में आना चाहिए, नए पर्सपेक्टिव लाना चाहिए। ऐसे में अगर मैं आया हूँ, राजेश वर्मा जी आए हैं, शांभवी चौधरी जी आए हैं, ये पढ़े लिखे लोग हैं, पढ़े लिखे ये, ये होने के साथ साथ इनके नए विचार हैं, अपने पर्सपेक्टिव हैं, चीज़ों को जानते हैं, समझते हैं और इसीलिए इसके भी भले ही इनकी अपब्रिंगिंग आप मान के चलिए अर्बन एरियाज में रही है, लेकिन जिस तरह से हम लोग ने।